Welcome मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। जी हाँ, राइस स्मार्ट के online platform RiseSmart Hindi पर Sanjeev Arya यानी मैं करता हूं आप सभी का स्वागत। और जी हाँ, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपके एग्जामिनेशन तो अब चल ही पड़े हैं और एग्जामिनेशन चल पड़े हैं तो भाई मेरा अब जो कर्तव्य बनता है वो ये है कि मैं आपसे जितने ज़्यादा हो सके मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो डिस्कस करूं। और जितने ज़्यादा हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे पॉसिबिलिटीज़ बनती है कि उनमें से कुछ क्वेश्चन ज़रूर आपको मिले। और जितने आज तक हमने क्वेश्चंस किए हैं, आपने देखा होगा जिनके एग्ज़ाम हुए हैं अभी तक, चाहे टीजीटी के हों पीजीटी के हों, उनको भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ क्वेश्चंस ज़रूर मिले हैं और क्वेश्चन एज it is भी मिले हैं और वहीं ना वहीं कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग भी बनी है हमारी एग्जामिनेशन में। ठीक है जी। और जी हाँ, हमारे साथ जुड़ चुके हैं पूजा आर्य, विजय शौरान एंड सुमन सिरोही। एंड भाई ऊपर भी काफ़ी नाम चले गए हैं, मैं देख नहीं पाया अभी। आ, कंप्यूटर महोदय जी एक बार दिखाना किस किस के नाम है। अरे वाह भाई, कीर्ति सिंह, शारदा सोलंकी, नीलम सहरावत एंड निशी कुमारी एंड अंजू नायक, गुरमीत कौर, पार्वती सोलंकी। बड़ा अच्छा लगता है भाई जब इतने सारे, मतलब एक विश्वास दिखाई देता है कि भाई आपको पता है कि हम जो क्वेश्चन कर रहे हैं वो वैल्यूएबल हैं, वो कहीं ना कहीं आपके लिए वो यूज़फुल रहने वाले हैं एग्जामिनेशन में। जी हाँ, मैं बहुत अच्छा हूँ पूजा आर्य जी, आप कैसे हैं ये बताइए। एंड गुरलीन जी गुड इवनिंग आपको भी, ठीक है जी। एंड सम्यक नमस्कार विजय शोरान जी को, ठीक है जी। और जी हाँ, पहले ये बताइए कि जो मैंने आपके साथ आज जो कैप्सूल नाम से एक शेयर किया था पीडीएफ, वो कैसा था? उसमें काफ़ी कुछ एब्रीविएशंस भी थी, इंपॉर्टेंट डेट्स भी थी, और उधर से फिर भाई जो जो हमारी थ्योरीज हैं उनके भाई प्रोपाउंडर्स हैं वो सारे थे, आरटीई के बारे में था, है ना, तो एनसीएफ के बारे में काफ़ी कुछ था। मतलब मुझे ये लगा कि भाई अभी जो है आपको एक कंप्लीट एक ऐसा प्रोग्राम दे दिया जाए कि आप जब एग्जामिनेशन में जाएं तो उससे पहले यदि आप उसको एक बार पढ़ें तो आपको सारी चीज़ें रिकॉल हो जाएंगी। ठीक है जी। जी बहुत valuable, thank you so much जी। नमस्ते मुकेश सिंह जी, कैसे हैं, तबीयत कैसी है? तबीयत मेरी एकदम ज़बरदस्त है, ठीक है। मेरा ये मानना है कि जब भी आप पढ़ाने आए, जब भी आप कोई भी काम करें तो उसको हंड्रेड परसेंट अपनी एनर्जी के साथ करें और वही एनर्जी जो है आ, कहीं ना कहीं फ्रूटफुल रहती है, ठीक है। तो भाई मैं आ, इस समय मैं बिल्कुल सही हूँ, आप कैसे हैं एक बार ये भी बता देना भाई, ठीक है। और बाकी और किसी ने बताया नहीं भाई, क्या सिर्फ अंजू नायक जी को ही मिला है या किसी और को भी मिला है, एक बार बता देना। वो जो पीडीएफ जो मैंने शेयर की थी आज कैप्सूल नाम से, कैप्सूल का मतलब ही ये है कि भाई उसको एग्जाम में जाने से पहले एक दो दिन पहले आप उसको पढ़िए, थोड़ा सा समझिए, आपको वो काम करेगी बहुत ज़्यादा। आप देखना कि उसमें से भी आपको बहुत सारी वैल्यूएबल चीज़ें मिलने वाली हैं, है ना। तो एक बार बता ज़रूर देना कि वो आपके लिए काम की भी है या नहीं है, ठीक है। तो चलिए भाई फटाफट से टाइम वेस्ट ना करते हुए, और जी हाँ आज मैं आपको बता रहा हूँ भाई हम करेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस। जी हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो, बहुत हेल्प मिली उससे जी, thank you so much.
आ, मुझे नहीं मिला Telegram पर। मुकेश सिंह जी क्या आप Whatsapp पे नहीं है? Whatsapp ग्रुप पे अगर नहीं है तो आप बता दीजिए, उसमें भी डाल देंगे बिल्कुल जी। Kirti Singh ji thank you so much, आपको यदि अच्छा लगा है तो। एंड ज्योति पांडे जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। एंड शारदा सोलंकी जी मैं बहुत बढ़िया हूँ, आप कैसे हैं ये बताइए जी। Whatsapp पे नहीं है तो प्लीज़ आप ग्रुप का हिस्सा बनिए, वहाँ पर आपको वो मिल जाएगी, अदरवाइज़ Telegram पर भी डाल देंगे, कोई भी इश्यू नहीं है, ठीक है। और Whatsapp पे जैसे कि भाई क्वेश्चंस जो है वो पूछते रहते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ उनके आंसर्स देने की, तो इसलिए वो भी आ, आपके लिए हेल्पफुल रहती है, ठीक है जी। Thank you, wonderful effort ji, thank you so much, धन्यवाद आपका है एक्चुअली जो आप विश्वास दिखाते हैं और भाई क्लास अटेंड करते हैं, आपको लगता है कि हाँ भाई हम कुछ वैल्यूएबल कर रहे हैं, ठीक है जी। हाँ बिल्कुल, आपकी सारी प्रॉब्लम दूर तो नहीं कर पाएगी ये कैप्सूल, लेकिन काफ़ी कुछ ये है कि आपको चीज़ें जो है रिकॉल करने के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है। यदि आपकी अंडरस्टैंडिंग बनी हुई है तभी आप उसको अगर पढ़ेंगे तभी बेनिफिट होगा, तभी लाभ होगा, है ना। कैप्सूल तो भाई दवाई टाइप में है, तभी लाभ होगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। सर मेरा पीआर बट मैं फिर भी डेली लगाऊंगी आपकी क्लास। अरे वाह Suman Sirohi ji, so nice of you, ठीक है जी। मिल गया सर कैप्सूल जी, वेरी गुड भाई। चलिए जी गुरमीत कौर जी मिल गया, बड़ी अच्छी बात है। नहीं एमसीक्यू क्वेश्चंस आज की क्लास में एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं, लेकिन उस कैप्सूल में एमसीक्यू क्वेश्चंस नहीं है, उसमें जस्ट थ्योरी है, ठीक है जी। और थ्योरी में टोटल 16 पेजेस हैं और आप वो 16 पेजेस यदि आप पढ़ के जाएंगे एग्जामिनेशन में तो दावे से कह रहा हूं कि भाई ऐसा हो ही नहीं सकता कि उसमें से एग्जामिनेशन में आपको क्वेश्चन ना आए, ठीक है जी। जी सागर रोहिला जी एंड ज्योति पांचाल जी, गुड इवनिंग आपको सभी को, ठीक है। आ, मुझे थोड़ी सी गर्मी लग रही है, आप कहें तो मैं एक बार एसी ऑन कर लूँ, ठीक है। फिर उसके बाद में चलिए एसी ऑन बाद में करेंगे, पहले फटाफट चलते हैं भाई क्वेश्चंस पे। और क्वेश्चंस पे चलने से पहले क्या हो गया भाई इसको, ठीक है एक सेकंड देख लेता हूँ, शायद कुछ इजंट इट वर्किंग, काम करना तो चाहिए था भाई इसको। अब तक तो आपने फिर स्लाइड्स भी देख ली होंगी, ठीक है जी। आ, हम तो फ्री हैं, फ्री कैसे हैं वो भी बता देना भाई, ठीक है। मैं शायद देख लेता हूँ भाई, ये जो है ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है। मैं एक बार देख लेता हूँ कि शायद इसका कुछ सिस्टम हिल ना गया हो। Now is it working? Yes, now it's working, ठीक है जी। अब यहाँ पे आप मुझे देख पा रहे हैं, मेरे बारे में बताना ही क्या है, ठीक है जी। Good evening Balwant ji and thank you so much, आपकी क्लासेस से पीजीटी एग्जाम में भी हेल्प हुई जी। जी आप थैंक यू आपको। अगेन मैं ये कह रहा हूँ कि भाई धन्यवाद के पात्र आप हैं ना कि मैं। हाँ सर आ गए जी, हमारे कंप्यूटर महोदय आज देखो मेरे साथ हैं, तो एक बार अगर आप एसी चला देंगे तो बढ़िया हो जाएगा जी। टेम्परेचर ज़्यादा कम मत करना, ठीक है, प्लीज़।
थोड़ा सा मेंटेन कर लेना, ठीक है। तो भाई ये मेरे बारे में लिखा हुआ है, इसके बारे में जान के करना भी क्या है, ठीक है। आपको जो चाहिए वो अभी आने वाला है आपके सामने। जो क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन ये है जी, जल्दी से बता दो। इजी, कुछ क्वेश्चंस इजी रहेंगे, कुछ क्वेश्चनों में सीखने को मिलेगा, कुछ क्वेश्चन ट्रिकी भी रहेंगे। और जी हाँ, आज क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, हम तब तक क्लासेस चलाएंगे जब तक आप टिके रहेंगे, ठीक है। मतलब जब एक थ्रेशोल्ड से नीचे जब अगर वो चला जाएगा, ठीक है, वॉचिंग चली जाएगी, तब हम क्लास छोड़ देंगे, अदरवाइज हमारी क्लास चलती रहेगी। सुषमा नामदेव जी गुड इवनिंग, कैसी हैं आप? आंसर तो ए आ रहा है भाई सभी का, अरे वाह, ए ए ए ए ए, Sushma Sirohi, sorry Suman Sirohi, Anju Nayak, Preeti Kaushik and Kirti Singh, Pooja Arya, Jyoti Panchal, Jyoti Pandey ji हाँ बिल्कुल सही बात है, ए ही होगा, ठीक है। अब लेकिन ये ऐसे क्वेश्चन जैसे कि बहुत आसान क्वेश्चन जो होते हैं, पहली बात यह है कि मैं लेकर आता ही क्यों, ये मैं इसलिए लेके आता हूं क्या, ताकि आप एग्जैक्टली समझ सकें कि भाई कॉग्निशन जो है वो एग्जैक्टली होता क्या है, आपको उसकी डेफिनेशन मिल सके। डेफिनेशन क्या है? The process of acquiring and understanding through our thoughts. हमारे ही जो हमारी सोच है उसी से, समझ रहे हो, संज्ञान कहा जाता है ना, संज्ञान मतलब स्वयं ज्ञान, ठीक है जी, संज्ञान, ठीक है जी, मतलब स्वयं का ज्ञान। देखिए बातें तो मैं सबको एक ही बता रहा हूं, लेकिन उसको क्या समझ आप सभी एक ही तरीके से रहे हैं? एग्जैक्टली नहीं, ठीक है। वो क्यों होता है? क्योंकि आप सभी जो अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं ना, वो अपने अपने अलग अलग तरीके से, अपने अपने एक्सपीरियंसेस के हिसाब से ही करते हैं, ठीक है जी। हाँ, तो देखिए क्या लिखा है, our thoughts, experience and senses, ठीक है। तो इसको हम कहेंगे संज्ञान। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही। यहां पर सभी का आंसर सही था, लेकिन आ, चलिए जी, वेरी गुड भाई, दीपांशु बुधवार 25 मार्क्स इन सीडीपी सीटेट। जी हाँ, और मैं बता रहा हूँ जी, दीपांशु बुधवार जो है ये सीटेट के एग्जामिनेशन जब इनका चल रहा था, हमारा जो क्लासेस चल रही थी उसमें ये रेगुलर थे, ठीक है। और मैंने इनको कहा था कि भाई आपके मैं कम से कम 25 नंबर तो आप दावे से मैं कह रहा हूँ, यदि आपने सारी क्लासेज लगाई तो आपके 25 मार्क्स कहीं नहीं गए आउट ऑफ 30, आपको पता ही होगा भाई, ठीक है जी, कि इतने मार्क्स तो किसी के इससे कम तो आ ही नहीं सकते हैं, ठीक है। और जैसा कि भाई इन्होंने बताया, और यदि 25 मार्क्स आ गए हैं, ठीक है, तो लेने कितने होते हैं भाई, 90, ठीक है। तो अब बचा कितना है, 65, ठीक है। तो मतलब बचे हुए कितने, 120 में से क्या 65 नहीं आएंगे क्या, ठीक है। तो भाई होपफुली जो है आपका आ गया होगा, ठीक है जी। आ, चलिए जी, आकांक्षा सिंह जी, यदि आपको ऐसा लग रहा है तो बड़ी अच्छी बात है भाई, ठीक है। यदि ऐसा लग रहा है तो आई पास सर, चलिए जी वेरी गुड भाई, पास हो गए। अब तो आ, क्या बोलूँ, अब यदि मैं आपसे कहूँगा ना कि मुझे मतलब मिठाई देना, ठीक है ना, मिठाई खिलाना, तो शायद ये खिला भी सकते हैं, ठीक है। मतलब ये मुझे पर्सनली जानते हैं दीपांशु बुधवार जी, ठीक है, तो इसलिए मैं इनको नहीं कह रहा हूँ, ठीक है। <laughs> पता चले घर पे मिठाई पहुंच गई है, ठीक है। तो भाई चलो जी, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही बात है। आगे चलते हैं फटाफट से यहाँ पर, आ, चलो जल्दी से बता दो भाई, इजी क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर दे दीजिए। दीपांशु भाई ऐसा करना मत प्लीज, ठीक है, पहले बता रहा हूँ, नहीं तो घर वाले कहेंगे ये हो क्या रहा है भाई, कर क्या रहे हो तुम, ठीक है। अंजू नायक, चलिए भाई अंजू नायक, अच्छा ज्योति पांडे तो ऐसे कह रहे हैं, चलो भाई अलग अलग आंसर आ रहे हैं भाई। अंजू नायक, प्रीति कौशिक, शाबाश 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 शाबाश, Jyoti Panchal very good very good, Pooja Arya ji जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, कॉन्ग्रेचुलेशंस भाई दीपांशु, ठीक है। And Deepika and Kirti Singh and Suman Sirohi, maximum का आंसर जो है वो बी आ रहा है। देख लेते हैं भाई बी है या क्या कुछ है। What are the major and developmental changes that are found occur found oblique occur in the children at the age of two to seven years. जी हम दो से सात वर्ष की बात है, ठीक है, दो से सात है तो मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं भाई, कंक्रीट ऑपरेशनल की, सॉरी प्री ऑपरेशनल की बात कर रहे हैं, ठीक है जी, सीधी सी बात है, ठीक है। और प्री ऑपरेशनल मतलब पूर्व संज्ञानात्मक विकास की बात कर रहे हैं। और पूर्व संज्ञानात्मक विकास में क्या क्या होता है भाई, बी यदि आप कह रहे हैं तो children begin to think symbolically and use words and pictures to represent objects, बिल्कुल सही बात है भाई, ऑप्शन नंबर बी ही होगा एकदम सही, आप सभी का आंसर यही है बी, ठीक है, बिल्कुल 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 बी इज द आंसर, बिल्कुल सही बात है, बी आंसर है, ठीक है। अगर यहां पर औरों को अगर समझें, ठीक है, तो मैं ये कहूंगा भाई चूसने पकड़ने जैसे बुनियादी क्रियाओं के माध्यम से दुनिया के बारे में सीखते हैं, तो ये क्या हो जाएगी भाई, अपनी सेंसरी मोटर हो जाएगी, ठीक है जी। ये कौन सी स्टेज है जी, सेंसरी मोटर स्टेज है, जो फर्स्ट स्टेज होती है, है ना, जन्म से दो वर्ष तक की। आगे देखें तो भाई children begin to understand the concept of conservation, है ना, संरक्षण का जो नियम है उसके बारे में जानने लगता है। संरक्षण का नियम यहाँ पे क्या है कि भाई चीज़ों को फैला देने से वो बढ़ती नहीं है और इकट्ठा कर देने से घटती नहीं है। मतलब यदि हम शेप में या साइज में चेंज कर दें तो उसके मास में कोई डिफरेंट नहीं आता है, डिफरेंस नहीं आता है, ठीक है। तो इस बात का कहाँ पता चलता है, ये पता चलता है भाई कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में, ठीक है जी। And abstract thoughts emerge in children, ये कहाँ पे आ जाएगी भाई, फॉर्मल में, ठीक है जी। तो क्योंकि पूछा है दो से सात तो आंसर बी ही होगा, बिल्कुल सही बात है, ठीक है जी। अकॉर्डिंग टू पियाजे two to seven pre operational stage, बिल्कुल सही बात है जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है जी। मतलब जो पहला है वो क्या है, सेंसरी मोटर, दूसरा प्री ऑपरेशनल, तीसरा concrete operational and fourth one is formal operational, चारों सीरीज से ही दिए गए हैं। चलिए भाई जल्दी से अब इसकी बात बता देंगे फटाफट से। स्कूल मैं क्यों पढ़ रहा हूं भाई, आप ही पढ़ो, शाबाश जल्दी से। हाँ S P C F, very good भाई, आ, शाबाश शाबाश, जल्दी से आंसर। चलिए जी वेरी गुड, इसका आंसर दो फटाफट से, शाबाश शाबाश शाबाश। आंसर क्या होने वाला है?
शाबाश। Kirti Singh, Preeti Kaushik, Pooja Arya, very good very good, शाबाश। जल्दी से आंसर दो भाई, हमें स्पीड भी बनानी है भाई, स्पीड भी मैटर करेगी, ठीक है जी। दिव्या, निकिता एंड बलवंत सिंह कैली, ठीक है जी, एंड बलवंत, ठीक है, बलवंत सिंह तक ठीक है, ठीक है जी। उसके बाद भाई दीपिका एंड अंजू नायक सी बोल रहे हैं, ज्योति पांचाल ए, ज्योति पांडे सी, गुरलीन डी, नहीं सर सी होगा राइट, सी होगा राइट। यह it refers to the resources and information that help the student to be socially competent. School culture की बात चल रही है भैया, देखो स्कूल कल्चर की बात चल रही है, तो आंसर यहाँ पे क्या है, ऑप्शन नंबर ए है, सी नहीं है, डी भी नहीं है। कल्चर का मतलब क्या होता है, संस्कृति। देखिए जो भी कोई स्कूल होता है, ठीक है, उसकी एक अपनी संस्कृति होती है, ठीक है। आपने देखा होगा कि कंपैरिजन कर लेते हैं, ठीक है, एक आप लेके चलिए भाई गुरुकुल कैसा होता है, गुरुकुल भी स्कूल होते हैं। एक आप लेके चलिए मदरसे कैसे होते हैं, वो भी एक तरीके का स्कूल है, ठीक है। आप लेके चलिए कि गवर्नमेंट स्कूल कैसे होते हैं, आप लेके चलिए प्राइवेट स्कूल कैसे होते हैं, आप लेके चलिए अच्छे प्राइवेट स्कूल कैसे होते हैं, फिर आप लेके चलिए जो अमेरिकन स्कूल्स कैसे होते हैं, तो आप पाएंगे कि इनके कल्चर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है। यहां तक बात आ रही समझ में? अब देखते हैं कि डिफरेंस कहां पे पाया जाता है। It refer, it refers to the beliefs, ठीक है जी, आपके विश्वास क्या है। अब इन सभी से रिलेट करके चला भाई, गुरुकुल के अलग विश्वास होंगे, ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल के अलग विश्वास होंगे और एक अमेरिकन स्कूल के एक अलग विश्वास होंगे, ठीक है जी। धारणाएं जो उनकी परसेप्शन है वो डिफरेंट होगा, रिलेशनशिप्स जो है वो डिफरेंट होंगे, relationship between teachers, between teacher and student, between teacher and management different होता है नहीं होता है। क्या एक प्राइवेट स्कूल का टीचर और प्रिंसिपल में जो एक होता है रिलेशनशिप, क्या वही सेम गवर्नमेंट स्कूल में भी होता है या नहीं होता है, आप अपने आप बताना, ठीक है जी। एटीट्यूड क्या है, आपका दृष्टिकोण क्या है, and written and unwritten rules. कुछ रूल्स ऐसे होते हैं जो रिटन होते हैं और कुछ रूल्स ऐसे भी होते हैं जो अनरिटन होते हैं, अलिखित होते हैं, जिनको हम क्या बोल देते हैं भाई, हिडन बोल देते हैं, ठीक है जी। जैसे कि हमारा हिडन करिकुलम होता है, ऐसे ही भाई स्कूल्स के हिडन रूल्स भी होते हैं, लिखा कहीं नहीं है लेकिन फिर भी आपको वो फॉलो करना होता है, ठीक है जी। हाँ जी जी, आपका कमलिका मुखर्जी, आपका एग्जाम है ट्वेंटी सेकेंड को, तो जी बेस्ट ऑफ लक आपके एग्जाम के लिए, बहुत बढ़िया एग्जाम करना है आपको, ठीक है जी। और सच में बहुत अच्छा ही होगा यदि आप एक विश्वास के साथ जाएंगे कि हाँ मेरी तैयारी अच्छी है और मुझे एक गवर्नमेंट टीचर मैं बन चुकी हूँ। ये नहीं सोचना कि बनना है, ये सोचना कि मैं बन चुकी हूँ, उसके जैसा आप ट्रीट करना शुरू करें, आपको लगना चाहिए कि मैं जीत चुकी हूँ, तो आप ऑलरेडी जीत जाएंगे, ठीक है जी। तो आंसर ऑप्शन नंबर ए ही रहेगा, बिल्कुल सही बात है, ठीक है जी। प्रीति कौशिक जी का कल है, कोई इशू नहीं है प्रीति कौशिक जी। और जो आपने क्वेश्चंस भेजे थे मेरे पास, मैं जस्ट आफ्टर क्लास में कर पाऊंगा उनको, ठीक है ना, सोल्व करके आपके पास भेजता हूँ, बिल्कुल पूरी कोशिश करता हूँ, ठीक है जी। हाँ, नर्वस लग रहा है, लग रहा है, कुछ नहीं आता आपको, सब कुछ आता है कमलिका जी, बिल्कुल भी नर्वस होने की आवश्यकता नहीं है। ये जो नर्वसनेस है ना, यही नुकसान कर जाएगी, प्लीज़ इसको थोड़ा सा दूर रखो।
ठीक है जी, राम जी, अरे भाई आपका नाम राम है, आप आशीर्वाद मुझसे ले रहे हैं, ऐसा नहीं है भाई। ठीक है जी, राम जी हैं तो भाई राम हैं आप, ठीक है, आपसे बड़ा तो कुछ है ही नहीं। ठीक है, तो मतलब कहने का ये है, ये प्रश्न तो क्लियर है। ठीक है, सी नहीं है, देख लेते हैं सी को भी। It refers to the resources, resources and information that help the student to be socially, नहीं, सोशली कंपिटेंट होना एक अलग चीज है, प्लीज इस बात को समझिए। सोशली कंपिटेंट होना एक अलग चीज है कि भाई आप समाज में का हिस्सा बन पा रहे हैं, नहीं बन पा रहे हैं, आप समाज में कैसे रह रहे हैं, कैसे नहीं रह रहे हैं। लेकिन जो कल्चर है, जो कल्चर है वो एक डिफरेंट चीज है। जैसा कि आपने देखा होगा भाई घरों में भी कल्चर तो डिफरेंट डिफरेंट होता है, लेकिन उसमें सोशलिज्म का इम्पैक्ट रहेगा। लेकिन यहाँ पर ये जो चीज़ है ये सारी चीज़ों को इंक्लूड कर रही है। आप अपने घर से भी देखेंगे ना तो आपको ये सारी चीज़ें पता चल जाएंगी कि भाई आपके विश्वास कैसे हैं, आपका परसेप्शन क्या है, रिलेशनशिप क्या है, एटीट्यूड क्या है, है ना, रूल्स कौन से कौन से हैं। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए एकदम सही। ठीक है, आ मेरे तो हो गए, चलिए जी फिर भी thank you जी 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 बिल्कुल एग्जाम हो गए, लेकिन मैं फिर से कह रहा हूँ डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम आने वाले हैं, हारना नहीं है, रुकना नहीं है, डटे रहना है जब तक सिलेक्शन ना हो जाए, और इवन सिलेक्शन होने के बाद भी सीखते रहना है। ठीक है, चलिए भाई आगे देखते हैं फटाफट से। इजी क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दे दो भाई, इसके ऊपर टाइम वेस्ट नहीं करना है। हाँ okay, will share most of the questions. जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, थैंक्स फॉर शेयरिंग। चलिए जी, ग्रुप रिलेटेड एब्रीविएशन, जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, उसमें काफ़ी सारी एब्रीविएशंस भी हैं। आई थिंक 64 के अप्रोक्स एब्रीविएशन है जो कि सारे के सारे जो हैं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, घबराना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। हाँ इसका आंसर दीजिए फटाफट से। तो मतलब सारी ही जो एब्रीविएशंस हैं वो किससे रिलेटेड है, एजुकेशन से रिलेटेड है, आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है, विश्वास करके चले। ठीक है जी, आंसर क्या है, यही होगा भाई, बिल्कुल सही बात है। ठीक है जी, कॉग्निटिव डोमेन किससे होगा, मेंटल स्किल से होगा, फिजिकल से, मैनुअल या, या फिजिकल स्किल से नहीं होगा, ग्रोथ से नहीं होगा। ठीक है, सिंपल था, इसका करना क्या, हाँ 64 है ना, यही शायद मैंने कहा था। ठीक है, चलो जी अब इसका आंसर दें क्या होगा। अब देखिए वो जो इतना सारा जो मटेरियल तैयार किया उसको बनाने में टाइम तो लगता है ना, ठीक है, तो वो थोड़ा सा जो छुट्टी वुट्टी आई उसके अंदर मैंने सोचा कि थोड़ा सा इसके ऊपर काम किया जाए, बनाया जाए। ठीक है, चलिए इसका आंसर दीजिए आप। Related to pedagogy, most important theory and on NEP 2020। Megha Gupta ji पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है, आपका एग्जाम कब है ये बताइए, एग्जाम से पहले पहले करने का पूरा प्रयास करूंगा। ठीक है जी, अरे भाई आंसर तो आने शुरू हो गए हैं भाई। ठीक है, सेकेंडरी सोशलाइजेशन ग्रोइंग चाइल्ड, चलिए जी, बिल्कुल सही बात है भाई, सभी का आंसर जो मैक्सिमम का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, और बिल्कुल सही बात है। सागर रोहिला जी एक बार दोबारा से देखना, यहां पर क्या लिखा है, it refers to the growing child who learns a very important lesson in social conduct. बात चल रही है सेकेंडरी सोशलाइजेशन की फ्रॉम हिज पीयर्स। अब आपको पता है जो सेकेंडरी सोशलाइजेशन होता है वो कहां पर होता है, मेनली वो होता है हमारे स्कूल में, ठीक है जी। मेनली कहाँ पर होता है भाई, स्कूल में। जब बच्चा स्कूल में जाता है और जब स्कूल में जाता है वहां पर वो देखता है कि भाई और बच्चों के साथ मुझे कैसे घुलना मिलना है, ठीक है। दैट्स वाई ये वाला सही होगा। अगर डी को देखते हैं तो भाई it refers to the process by which man, नहीं मैन नहीं, प्लीज इस बात को समझेंगे, ये छोटे बच्चों का होता है ना। Second is man learn the culture of a group with anticipation in the group. ये जो एंटिसिपेशन इन द ग्रुप है ना, इसको क्या कहा जाता है, इसको तो एंटिसिपेटरी सोशलाइजेशन कहा जाता है। यदि इनको समझे, ये हम चीजें डिस्कस कर चुके हैं पहले भी। इसको क्या कहा जाता है भाई, एंटिसिपेटरी सोशलाइजेशन कहा जाता है, ठीक है। It refers to the socialization of the infant in the primary और अर्लीएस्ट, इसको क्या कहा जाता है, इसको प्राइमरी सोशलाइजेशन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है, इसको ये क्या है भाई, it refers to the process discarding the behaviour pattern accepting new ones. जी हाँ, नए को अपनाने को क्या कहा जाएगा, इसको कहा जाएगा रीसोशलाइजेशन, है ना। जब हम पुराने को छोड़कर और नए को अपना लेते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, रीसोशलाइजेशन कहा जाता है, ठीक है जी, ऐसा कुछ है, ठीक है। तो आंसर यहां पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, एकदम सही, मैक्सिमम ने यही आंसर दिया। चलिए जी फटाफट से, मेरी क्लास नहीं चल रही है, क्या सबके साथ ऐसा कुछ है? अगर है तो भाई बताओ, ठीक है। देखते हैं थोड़ा सा, हालांकि कंप्यूटर महोदय निकल चुके हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं। अरे बकवास क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दे दो, इसके बारे में तो कुछ कहना ही नहीं है, सुनना ही नहीं है, पूछना ही नहीं है, आंसर सी है, ठीक है, इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँ, ठीक है। चलो जल्दी से बता दो, अब इसका आंसर दो फटाफट से, क्या कहेंगे, इजी क्वेश्चन अगेन। चलिए, आपने कहा कि स्कूल छोड़ा, कॉलेज रीसोशलाइजेशन, इसका भी आंसर देते हैं भाई, समझते हैं इस बात को भी, ठीक है। चलिए जी, आ, आंसर आ रहा है भाई ए ए ए ए ए ए ए ए ए, बिल्कुल सही है। पेरेंटिंग ही कहेंगे भाई, बाल पालन पालन पोषण क्या कहा जाता है, पेरेंटिंग कहा जाता है, है ना, यही कहा जाता है, पालन पोषण ही, नाम ही पालन पोषण लिखा है, ठीक है। किशोरावस्था नहीं कहेंगे, वयस्कता नहीं कहेंगे, शिक्षण नहीं कहेंगे। इजी क्वेश्चन था, ये बता दो चलो जल्दी से, शाबाश, इसका आंसर दीजिए, देखते हैं।
ये तीन चार क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा इजी क्वेश्चन थे, मुझे लगा कि भाई आपके एग्जाम में इजी क्वेश्चन भी आते हैं तो चलो इजी क्वेश्चन भी ले लेते हैं, ठीक है। अब थोड़े थोड़े से जो है जो सिलेक्शन करवाएंगे उनकी तरफ हम चल रहे हैं। सिलेक्शन हमारा करवाएंगे कौन, जो टफ क्वेश्चन होंगे, जिनको हर कोई नहीं कर पाएगा, ठीक है जी। चलो भाई यहाँ पर जो आंसर आ रहा है, सी भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है, very good very good very good, शाबाश शाबाश शाबाश। क्या होने वाला भाई? ज्योति पांडे, प्रीति कौशिक एंड सुमन सिरोही, दीपिका, कीर्ति सिंह, पूजा आर्य, कमलजीत कौर एंड सुषमा नामदेव, गुरलीन। देखो ए बी सी डी चारों ही मुझे दिखाई दे रहे हैं। कमलिका मुखर्जी, क्या कहते हैं भाई परिपक्वता क्या है? अब एक चीज़ को समझ लो भाई, मैं इसके बारे में हालांकि पहले बता चुका हूँ, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि जैसे आंसर आपके डिफरेंट आ रहे हैं ना, पहले परिपक्वता के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद में फिर आपको पता चल ही जाएगा, आंसर तो आ ही जाएगा, ठीक है भाई। जो मैच्योरेशन है ना, ठीक है जी, मैच्योरेशन को आप सीधा सीधा समझ के चलना, ये रिलेटेड होती है भैया हमारी हेरिडिटी से। थोड़े थोड़ी देर के लिए सुन लेना, ठीक है। या मैं कहूंगा हम किस अवस्था में कैसे मैच्योर होंगे, कितने मैच्योर होंगे, ये डिपेंड करता है हमारे जीन्स पर, ठीक है जी, ठीक है। अभी जैसा भाई मैं पहले भी कह चुका हूं, अभी फिर से कह रहा हूं भाई, गुरप्रीत मलिक जी प्रणाम, कैसे हैं आप, ठीक है। ये पहली बात तो आप इसको समझेंगे। उसके बाद समझते हैं कि भाई मैच्योरेशन का मतलब एक्चुअली क्या होता है। मैच्योरेशन का मतलब ये नहीं होता कि ये आदमी मैच्योर है, है ना, या ये आदमी मैच्योर नहीं है, ये बच्चों वाली बातें करता है, वो बात नहीं है। मैच्योरेशन का मतलब है कि भाई जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ लेकिन फिर भी बता रहा हूँ कि भाई एक साल का जो बच्चा होता है ना, जो लगभग एक साल का बच्चा होता है, वो मैच्योर हो जाता है बोलने और चलने के लिए। हम ऐसा मान के चलते हैं आम तौर पे, नॉर्मली इंसानी बच्चे की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। स्पीकिंग एंड वॉकिंग में वो क्या हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, मतलब वो चल सकता है नॉर्मल एक बच्चा, ठीक है। हर बच्चे की बात नहीं कर रहा हूँ, इंडिविजुअल डिफरेंसेज होते हैं, लेकिन एक साल का जो होता है वो भाई हो जाता है, ठीक है। चार साल का जो बच्चा होता है वो क्या हो जाता है भाई, मतलब आ, बोलने में मैच्योर हो जाएगा, मैं कहूंगा विद ग्रामर, जबरदस्त ग्रामर का प्रयोग करेगा, ठीक है जी, एंड एक्सेंट, उसका एक्सेंट भी बिल्कुल सही होगा। और भाई ये एक्सेंट ही होता है, एसेंट नहीं होता है। कभी कहो कि सर का खुद का एसेंट खराब है, एक्सेंट बोल रहे हैं, ठीक है, ये एक्सेंट ही होता है, A double C E N T, ठीक है। मतलब वो ग्रामर भी और एक्सेंट भी दोनों उसके सही होते हैं, मतलब मैच्योर हो जाता है चार साल का बच्चा इस तरीके से बोलने में, समझ रहे हो, मैच्योर हो जाता है, मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में मैं कहूँगा कि भाई बारह या तेरह साल का बच्चा जो होता है वो मैच्योर हो जाता है कि भाई उसकी जो प्यूबर्टी है वो स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, किशोरावस्था जो है वो स्टार्ट हो जाती है। या मैं ये कह सकता हूं कि भाई छः साल का बच्चा जो है वो मैच्योर हो जाता है स्कूल जाने के लिए, सीखने के लिए, ठीक है जी। या मैं ये कहूँगा कि 18 वर्ष का एक युवा जो होता है वो मैच्योर हो जाता है किसके लिए, ठीक है, मैरिज के लिए, परिपक्व हो जाता है, ठीक है। और ये जो सारी चीज़ें हैं ना, ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, ये लिखी होती हैं हमारे जीन्स में कि भाई इंसान का बच्चा इस टाइम पे ये करेगा, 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 इस टाइम पे इस चीज़ के लिए मैच्योर हो जाएगा। प्लीज़ इस बात को समझिए, प्लीज़ इस बात को समझिए, ठीक है जी। अच्छा, यस सीबीटी है, अच्छा बेस्ट ऑफ लक चल रहा है, ठीक है। ये आपको बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो भाई मैच्योरिटी का मतलब कुछ ऐसा आपको समझ के चलना है। एक जो लेमैन वाली लैंग्वेज है वो एक अलग होती है, साइकोलॉजी की जो लैंग्वेज है वो एक डिफरेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं भाई परिपक्वता क्या है या मैच्योरेशन क्या है। एक्सरसाइज एंड एफर्ट टेकन, नहीं ये तो नहीं लग रहा। Unfolding of individuals inherent traits, ये वाला ज़्यादा सही लग रहा है। कैपेबल ऑफ लर्निंग नहीं कहेंगे, बायोलॉजिकल एंड जेनेटिकल नहीं कहेंगे। यहाँ पर क्या होगा आंसर, ऑप्शन नंबर बी होगा कि भाई व्यक्ति के अंतर्निहित लक्षणों का खुलासा करना। मतलब ये चीज़ें हमारे अंदर पहले से होती हैं, उनको जस्ट जब टाइम आता है तो वो खुलासा होता है उनको, या मैं कहूँगा कि भाई अनफोल्डिंग होती है, ऐसा कुछ है, ठीक है जी। ओह, डिमोरलाइज नहीं होना है बिल्कुल भी, ठीक है। लीक होगा तब भी आपको तैयारी करनी है, नहीं लीक हुआ तब भी तैयारी करनी है। आपको जस्ट वही है ना कि कर्म करना है, ये सबसे बड़ी बात है भाई। मैंने जीवन में बस इतना ही सीखा है कि हमारा ध्यान सिर्फ अपने काम पर होना चाहिए, फल तो आएगा ही आएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना आए, ठीक है। चलिए हाँ बिल्कुल एग्जाम बिल्कुल मस्त होगा, चिंता ना करो। जैसे हम मस्त रहते हैं ना वैसे मस्त रहो, एग्जाम भी मस्त आएगा, ठीक है, और होगा भी मस्त, ठीक है। जब हम पॉजिटिव सोचते हैं ना तो आगे से भी चीज़ें पॉजिटिव ही आती हैं, जब हम नेगेटिव सोचते हैं तो अपने आप चीज़ें नेगेटिव आनी शुरू हो जाती हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ तक बात समझ में आ रही है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है जी। सत्रह को मेरा एग्जाम था, कोई बात नहीं, ठीक है। अभी आपने पीआरटी का नहीं किया गुरप्रीत मलिक जी, पीआरटी का तो आने वाला होगा, ठीक है, उसकी भी तैयारी करनी है हमें, डट के करनी है, ठीक है। डी ऑप्शन क्यों नहीं है, जेनेटिकली है, बता देते हैं भाई, ठीक है। जैविक और अनु परिपक्वता क्या है, ठीक है, ये क्या कह रहा है भाई, what is maturation, biological and genetically, ठीक है। अब आप एक बात को समझिए, ठीक है, परिपक्वता केवल बायोलॉजिकल नहीं होती है, परिपक्वता केवल बायोलॉजिकल नहीं होती है, ये हमारी सोच, जैसे कि मैं कहूँगा कि भाई 18 साल का जो बच्चा होता है या व्यक्ति जो होता है उसकी सोच इतनी डेवलप हो चुकी होती है कि हम उसे वोटिंग का अधिकार दे सकते हैं। ठीक है, यहां पर देखिए आपने कहा कि भाई ऐसा क्यों नहीं है, लेकिन यहां पर भी तो आप देखें ना इनहेरेंट ट्रेट्स, इनहेरेंट मतलब जो हमारी हेरिडिटी में है, उनका अनफोल्ड होना मैच्योरेशन कहलाता है। उनका अनफोल्ड होना मतलब उनका खुलना क्या कहलाएगा? मैच्योरेशन। ये इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन है। क्या ये एग्जैक्ट डेफिनेशन है? प्लीज एक बार देखें, बायोलॉजिकल एंड जेनेटिकली, क्या ये एग्जैक्ट डेफिनेशन है? नहीं है। डेफिनेशन ये है, प्रश्न भी यही है कि व्हाट इज मैच्योरेशन। ओके, चलिए जी, मेरा करवाया हुआ आया था जी, थैंक यू सो मच। यदि आपको कुछ क्वेश्चंस मिले, ठीक है, तो भाई मुझे बड़ा अच्छा लगता है, लिटरली मजा आ जाता है। ठीक है, कमलजीत कौर जी प्लीज अभी भी नहीं समझ में आया एक बार और पूछ लेना, कोई भी इश्यू नहीं है। ठीक है, साफ साफ दे रखा है भाई, ये डेफिनेशन दे रखी है, डेफिनेशन ही पूछ रखी थी। चलिए फटाफट से चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से बताएंगे। रेणु यादव जी हेलो, कैसे हैं आप? चलिए भाई आज एक थ्रेशोल्ड रखते हैं, एक थ्रेशोल्ड रखते हैं कि जब तक जो है, जब तक, जब तक, अब ज्यादा उलझाना भी मत, पता चले सारी रात निकाल दी, ठीक है, जब तक हमारे जो वॉचिंग है वो 20 से कम नहीं जाती ना, तब तक हम क्वेश्चन करेंगे। 20 से कम गई हम क्वेश्चन करना छोड़ देंगे। डन। चलिए 20 करें 25 करें वो आप देख लेना, बता देना, जल्दी से बता दो। शाबाश शाबाश शाबाश, क्या होगा आंसर? चलिए जी क्लियर हो गया तो वेरी गुड भाई, थैंक यू सो मच, मुझे और ज़्यादा एफर्ट नहीं लगानी पड़ी। चलिए बताइए जल्दी से। ए कह रहे हैं भाई, आ, कमलजीत कौर 20 कह रहे हैं, 20 क्या होता है भाई बता दो एक बार, 20 क्या है? अच्छा 20 तक ठीक है, अब याद आया मुझे कि हाँ 20 तक थ्रेशोल्ड है भाई, उसके बाद में फिर छुट्टी कर देंगे। जल्दी से बता दो। B B B okay sir. चलो जी, Suman Sirohi, Parul Malik, Sushma Namdev B, Pooja Arya B and Jyoti Panchal B and Preeti Kaushik B and Jyoti Pandey B. ठीक है, थोड़ा जूम कर दो जी, जूम मैं नहीं कर पाऊंगा भैया, पूरा ये जो है ना, ठीक है, उसी में है, आप थोड़ा सा रिजोल्यूशन बढ़ा लेंगे तो बिल्कुल साफ दिखने वाला, मज़ेदार। ठीक है, विश्वास करो थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा जूम करो, बढ़िया दिखाई देने वाला आपको। ठीक है जी, देखो B B B B B B B B B. अब देखो इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, हालांकि मेरी इकोनॉमिक्स बहुत अच्छी नहीं है भाई, मैं, मैं, मैंने बताया ना मैं साइंस की फील्ड का स्टूडेंट रहा हूँ, साइंस के बाद में सीधा साइकोलॉजी को पकड़ा, ठीक है, तो सीधी सीधी सी बात है, इकोनॉमिक्स का मेरा कोई लेना देना है नहीं, लेकिन जो कॉमन सेंस है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, जितना थोड़ा बहुत पता होता है, पढ़े लिखे आदमी को थोड़ा बहुत तो पता होता ही है, ठीक है, उसके हिसाब से बता रहा हूँ। ठीक है, as a teacher it is necessary for us to understand the easiest way to quantify child Poverty by setting an absolute और relative monetary threshold. This relative monetary threshold, ये जो रिलेटिव मॉनेटरी थ्रेशोल्ड है ये क्या है, कुछ ऐसा बताना, ठीक है। अब देखिए भाई, जो पावर्टी जो होती है, जो गरीबी जो होती है ना, जो गरीबी है, पहली बात तो बहुत बुरी चीज़ है, मैं सच बता रहा हूँ, ठीक है। बात नंबर एक। अब ये होती है भाई दो प्रकार की, एक तो होती है भाई एब्सोल्यूट, ठीक है जी, एक तो होती है एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट का मतलब क्या है कि भाई हम एक लाइन खींच देते हैं, गरीबी रेखा जिसको बोलते हैं, ठीक है जी, एक लाइन खींच देते हैं कि भाई जिसकी इनकम इतने से कम है, ठीक है जी, कुछ भी, ठीक है, जित-, जिसकी इनकम इतने से कम है वो जो है वो गरीब कहलाएगा, उसके जो ऊपर है वो पता नहीं क्या कहलाएगा, अमीर तो शायद नहीं कहलाएगा, थोड़ा कम गरीब कहलाएगा, लेकिन वो गरीब नहीं है, ठीक है। तो ये तो हो गया भाई एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट का मतलब ये है कि भाई जो गरीबी रेखा से नीचे है वो क्या है, वो गरीब है, एब्सोल्यूट पॉवर्टी है। अब एक दूसरा शब्द होता है भाई रिलेटिव पॉवर्टी, ठीक है जी। अब रिलेटिव पॉवर्टी का मतलब क्या है? रिलेटिव पॉवर्टी का मतलब है कि भाई मैं कहूँगा, आ, शायद, अगर मैं गलत हूं तो बता देना, कि भाई जो, आ, शायद क्या, चलो जो डेफिनेट है वो कर लेते हैं, मैं कहूँगा कि भाई जो, आ, शायद ही कर लेते हैं, ठीक है, अडानी जो है, ठीक है, अडानी अंबानी से गरीब है, अडानी अंबानी से गरीब है, ठीक है, हालांकि वो गरीब नहीं है, अडानी गरीब नहीं है, लेकिन अंबानी से गरीब है, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे, रिलेटिव पॉवर्टी। आप समझ सकते हैं, रिलेटिव मतलब किसी और के रिलेशन में, किसी और के रिलेशन में जब हम देखते हैं, ठीक है। अब एक चीज आती है, अभी मैंने देखिए थोड़ी देर पहले ही शब्द लिया था, यहां पर ही लिया था, थ्रेशोल्ड। थ्रेशोल्ड का मतलब है कि ये जो है हम एक लेके चलते हैं, मिनिमम लेके चलते हैं कि भाई मिनिमम अगर इतने रहेंगे तो हम चलते चलेंगे, ठीक है, इसके नीचे गए तो फिर हम क्लास ऑफ कर देंगे, ऐसा कुछ है ना, वो क्या है, थ्रेशोल्ड, ठीक है। अब समझते हैं भाई relative monetary threshold, relative monetary threshold. अब जो इसका आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब समझ लेते हैं कि ए क्यों है, ठीक है जी। सर आप क्वेश्चन पढ़ दीजिए, बड़े क्वेश्चन आए तो मैं नहीं पढ़ पाती हूं, ठीक है जी। हाँ सर, गरीब ये नहीं होना चाहिए बस, हाँ ये बात तो सही है, ठीक है ना, डी इज आंसर कह रहे हैं प्रीति कौशिक जी, ठीक है। एक बार समझ लेते हैं कि ए क्यों है आंसर, ठीक है। क्या लिखा हुआ भाई, रिलेटिव मॉनेटरी थ्रेशोल्ड, रिलेटिव मतलब जब हम एक के साथ दूसरे का रिलेशन में देखेंगे, जैसे कि मैंने कहा ना अडानी और अंबानी का मैंने एग्जांपल दिया, वैसे देखते हैं, ठीक है। Relative monetary threshold is developed with reference to the, with reference to the शब्दों को देखेंगे, actual income of the population. भाई जो पॉपुलेशन है उनकी जो एक्चुअल इनकम है वो क्या है, ठीक है जी, एक्चुअल इनकम क्या है मतलब जो सही में, जो रियल में जो इनकम है वो क्या है, and select changes in consumption, और जो कंजम्पशन है हमारा उसके अंदर चेंज आते हैं या नहीं आते हैं। फॉर एग्जांपल मैं एक बात करता हूं भाई, यदि एक व्यक्ति की जो आय है वो तीस हजार है, ठीक है, तो जो उसका कंजम्पशन होगा कुछ भी हुआ, ठीक है, नेक्स्ट मंथ मान के चलते उसकी आय हो गई भैया पचास हजार, तो क्या उसका कंजम्पशन बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, ठीक है, तो कंजम्पशन में भी चेंजेज आते हैं, ठीक है। तो इसको क्या कहा जाता है, सेलेक्ट चेंजेस इन कंजम्पशन का मतलब ये है कि भाई जो हम जो कंजम्पशन को जो सेलेक्ट करते हैं ना, उसका रिलेशन और रिलेशन किसका, हमारा जो एक्चुअल इनकम है उसकी, उसका रिलेशन, कि भाई अगर इनकम इतनी बढ़ती है तो कंजम्पशन इतना बढ़ता है, और उसके हिसाब से हम एक मिनिमम लेके चलते हैं, क्या लेके चलते हैं, थ्रेशोल्ड, कि भाई इतना अगर है तो सही है, अगर इससे अगर ज़्यादा हो गया तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं पाकिस्तान का हाल देख लो, ठीक है, आटे के लिए कैसे लड़ रहे हैं, बुरा हाल हुआ पड़ा है, ठीक है। काफ़ी सारे देश ऐसे हैं जहाँ पे गरीबी की हालत क्या है, गड़बड़ है, क्योंकि वो थ्रेशोल्ड से भी नीचे जा चुके हैं। क्यों? क्योंकि जो एक्चुअल जो इनकम है वो बहुत कम है और जो कंजम्पशन है, जो चेंज इन कंजम्पशन है वो उतना ही बना हुआ है। अब भाई आटा तो हर कोई खाएगा ही खाएगा, है ना। तो एक्चुअल में अगर हम कहें रिलेटिव मॉनेटरी थ्रेशोल्ड, बाकी मैं ज़्यादा सा जानता भी नहीं हूँ, ठीक है, लेकिन इस चीज़ को समझ के चलें, क्योंकि भाई ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्या है, इकोनॉमिक्स का है, जितना जानता हूँ मैं उतना बता रहा हूँ। ये क्या है, रिलेटिव मतलब रिलेशन में, किस किस का रिलेशन होगा यहाँ पर, इनकम का और कंजम्पशन का। मॉनेटरी थ्रेशोल्ड क्या होगा कि भाई जितना ज़्यादा हमारा इनकम होनी चाहिए उतना ही ज़्यादा हमारा कंजम्पशन जो है वो उसी के एक रेशियो में अगर बढ़ता है, उसी के रिलेशन में बढ़ता है तो तो सही है, ठीक है। लेकिन हमारा कंजम्पशन इतना ज़्यादा है, हमारी इनकम है ही नहीं, तो वहाँ पे जो थ्रेशोल्ड है वो ख़त्म हो जाएगा, वहाँ से फिर क्या हो जाएगा, सिस्टम खराब हो जाएगा। डी को देख लेते हैं, US dollar one a day to measure poverty, नहीं, यूएस डॉलर से इसका कोई लेना देना नहीं, ये विद इन कंट्री की बात है, ये विद इन एक घर की भी बात हो सकती है, ठीक है। बी को अगर कहें is adjusted for family size and composition of composition to determine the population that is living in poverty, नहीं, ये चीज भी नहीं है कि भाई गरीबी में रहने वाली आबादी का निर्धारण करने के लिए परिवार के आकार और संरचना के लिए समायोजित किया जाता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये एग्जैक्टली किसकी टर्म है, इकोनॉमिक्स की टर्म है और इसका जो मतलब होता है वो यही होता है, देख लेना आप भी, ठीक है। हाँ बिल्कुल आपका सही था, ठीक है, हाँ बिल्कुल आप कंफ्यूज थे, ठीक है। चलिए भाई आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए है, बाकी आप भी देख लेना भाई, जो जिन्होंने इकोनॉमिक्स किया है वो शायद ज़्यादा समझ पा रहे होंगे, ठीक है। मैंने इलेवन ट्वेल्थ में नहीं किया है, मेरे पास साइंस थी, अलग चीज़ है। चलिए अब यहाँ पे आ जाते हैं, अब थोड़ा सा चलते हैं किसकी तरफ, एजुकेशन की तरफ चलते हैं। अब बता दो क्या होगा। चलो भाई शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर क्या होगा? आ, शाबाश answer, very good very good very good, जल्दी से आंसर आने दो भाई फटाफट से। Jyoti Panchal, Pooja Arya, Suman Sirohi, very good भाई, आंसर लाओ जल्दी जल्दी से। Rajesh Sharma, Anju Nayak, very good very good very good, Gurleen and Deepika, शाबाश, Parul Malik, very good very good very good, अरे वाह, मेघा गुप्ता, मोनिका एंड दिव्या निकिता। चलिए जी भाई सभी का आंसर जो है एक ही आया है और मतलब बिल्कुल सही है, option number C is right, बिल्कुल सही बात है। इसके बारे में समझाऊं क्या जब आपको सबको पता ही है तो, ठीक है जी। मेरी क्लास तो अब चली है। अरे शारदा सोलंकी जी कोई बात नहीं, जितनी चली गई है ना उसको फिर बाद में देख लेना, कोई बात नहीं, ठीक है। It is the result of geographical location. देखिए सीधी सी बात है, जो कल्चर होता है, जो कल्चरल डाइवर्सिटी होती है, किसके कारण से होती है? जियोग्राफिकल लोकेशन का बहुत प्रभाव पड़ता है, ठीक है ना। पता है आपको भाई, जहाँ पे ठंड ज़्यादा होगी वहाँ का कल्चर भी डिफरेंट हो जाएगा, जहाँ पे गर्मी ज़्यादा होगी वहाँ का कल्चर डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है ना। जहाँ पे खाने के रिसोर्सेज ज़्यादा होंगे वहाँ का कल्चर अलग होगा, और जहाँ पे रिसोर्सेज बहुत कम है वहाँ का तो कल्चर आपको पता ही है, ठीक है। तो भाई रिलीजियस बिलीफ्स क्या हैं आपके एंड आपका लाइफस्टाइल क्या है, ये तीनों ही चीज़ें जो है मैटर करती हैं, ठीक है। Option number C is right, ठीक है। सांस्कृतिक विविधता इन कारणों से होती है, ओके। चलिए जी, बिल्कुल जी बिल्कुल सभी का आंसर सी आया है, बिल्कुल सही। आ, जल्दी से आंसर दिए, देखते हैं क्या। वेरी गुड, चलो देखते हैं, बड़ा प्रश्न है, आप दीजिए आंसर, फिर इसके बारे में मैं थोड़ा सा बताऊंगा भी क्या कुछ होगा इसमें, कुछ सीखने को मिल ही जाएगा आपको। जल्दी से बता दो क्या होने वाला है आपका आंसर इस प्रश्न का। जॉर्ज हर्बर्ट मीड। चलो जी मोनिका जी आप बड़े दिनों में आए हैं, क्या बात है, शाबाश शाबाश। आंसर क्या रहने वाला है? Very good very good very good very good. Kashish Kanak ji कैसे हैं आप? Anonymous, Gurleen, Kashish Kanak and Sagar Rohila, Preeti Kaushik, Anju Nayak, Jyoti Panchal, Rajesh Sharma. चलो भाई शाबाश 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 answer. Sharda Solanki, Suman Sirohi, Sushma Namdev, very good very good very good. Pooja Arya शाबाश। मैं पहले देख लूँ भाई किसका आंसर सही आया है, ठीक है। आ, अरे भाई एक सेकंड देखने दो मुझे। आ, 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 चलो जी देख लिया मैंने किसका आंसर सही आया है भाई। चलो जी, I think again, I think again, दोबारा से सोचो भाई क्या होगा। ठीक है जी, यहाँ पर जो आंसर सही आया है, यहाँ पर जो आंसर सही आया है भाई वो आया है अनोनिमस, मतलब मोनिका जी का। मोनिका जी आपका नाम मैं सही बता रहा हूँ ना? ठीक है, बहुत बहुत दिनों के बाद आते हो लेकिन फिर भी मुझे नाम याद रह जाते हैं, ठीक है, कई बार रह जाते हैं, कई बार नहीं भी रहते, ठीक है। आंसर क्या है भैया यहाँ पर? मोनिका जी कौन सा दिया आंसर बताना एक बार। आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही बात है। अब फिलहाल समझ लो कि यहाँ पर एक बात तो आपकी क्लियर हो गई है कि भाई जॉर्ज हर्बर्ट बी मीड ने क्या कहा है सोशलाइजेशन के लिए। He believed that an individual social experience was a primary determinant of individual identity which he called the self. ठीक है, अब एक सिंपल सी बात को समझना भाई, एक सिंपल सी बात को समझना, ठीक है। अच्छा जी, आप सोशियोलॉजी के स्टूडेंट हैं, चलो जी बड़ी अच्छी बात है। सुमन सरोही जी ए एंड सुषमा नामदेव जी ए कह रहे, ए कहने के बाद सोच भी रहे सुषमा जी, ठीक है। अब देखो भाई अनोनिमस जी ने कहा तो बात बिल्कुल सही होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं भाई, आ, जो हमारे जो सोशल एक्सपीरियंसेस रहते हैं, ठीक है, वो प्राइमरी डिटर्मिनेंट होते हैं हमारी आइडेंटिटी क्या होगी उसके बारे में, ठीक है। अब जैसे कि मैं अगर अपनी ही बात करूं तो भाई मेरा सोशल एक्सपीरियंस क्या रहा है, बचपन से ही मैंने क्या देखा है कि हाँ भाई मास्टर जी, मैडम जी, है ना, मतलब मेरी जो मेरे फादर और मेरे मदर जो हैं दोनों ही रिटायर्ड टीचर हैं, ठीक है, वो देखा है, मतलब मेरे ताऊ जी, ताई जी, सब मतलब पूरा परिवार, बुआ जी, सब मतलब क्या है, टीचर है, तो मतलब वो माहौल देखा मैंने, ठीक है। तो भाई मेरा जो सोशल एक्सपीरियंसेस है वो मैटर करेगा, ठीक है, वो क्या है, प्राइमरी डिटर्मिनेंट है इंडिविजुअल आइडेंटिटी के, ठीक है। आगे अगर मैं कहूँ तो भाई मुझे स्टेज पे खड़े होकर बिल्कुल बोलना आता ही नहीं था, बड़ा ही मतलब क्या कहें शाही सा नेचर था बचपन से ही, ठीक है। लेकिन मेरी मदर ने मुझे बचपन से ही तैयार किया कि भाई स्टेज पे खड़े होकर ना 26 जनवरी 15 अगस्त पे क्या है, गाना गाना है, ठीक है, वो शौक था कुछ सिंगिंग वगैरह का, ठीक है, तो भाई गाना ज़रूर गाना है, तो मैं अपना लुकता छिपता सा जाके और गाना गा देता था, ठीक है। तो उससे थोड़ा थोड़ा जो है ना स्टेज फियर जो था वो ख़त्म हुआ, ठीक है। और वहाँ से जो एप्रिसिएशन मिली उससे भी एक जो काम किया कि भाई जो मेरे एक्सपीरियंसेस रहे वो क्या है, इंडिविजुअल आइडेंटिटी बनी कि नहीं यार ये एक चीज़ सही है, ठीक है। और इसी को क्या कहा, इसने क्या कहा है, जॉर्ज हर्बर्ट मीड ने क्या कहा है, सेल्फ कहा है। जॉर्ज हर्बर्ट मीड ने क्या कहा है, इसको सेल्फ कहा है कि भाई ये मैं सेल्फ हूँ, जो मेरी आइडेंटिटी मैं क्या हूँ, ठीक है। मेरे माइंड में बचपन से ही ये चीज़ आ गई थी कि हाँ मैं बोल सकता हूँ, मैं किसी को अपनी बात समझा सकता हूँ, ये चीज़ मुझे अंदर है बचपन से कि मैं किसी चीज़ को समझा बड़े अच्छे से सकता हूँ, ठीक है। तो वो मेरे हिसाब से मेरा सेल्फ है।
क्लियर है। अब जो कह रहे हैं सी, अब जो कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, उनके लिए मैं बता रहा हूं भैया, समझो इस बात को। He believed that human development is the result of both biological maturation and increasing social experience. अब ये जो आप बात कर रहे हो ना, जिन्होंने भी कहा सी, वो बात कर रहे हैं भैया जीन पियाजे की, प्लीज समझेंगे, वो बात कर रहे हैं जीन पियाजे की, और, और वो बात कर रहे हैं किसकी भैया, लाल से लिख दो, और वो बात किसकी कर रहे हैं भाई, हरलोक की। इन्होंने ये कुछ बात कही थी, यदि इन दोनों में से किसी का नाम होता तो आपका आंसर सी बिल्कुल सही हो जाना चाहिए था। यहां तक बात ठीक है। आगे देख लेते हैं। He believed that people learn the cultural values and norms that make up a part of personality that is called super ego. यदि बात आ जाए सुपर ईगो की तो सीधा सीधा बात किसकी आ गई भाई हमारे, ये कौन है भाई हमारे, बताना एक बार नाम बताना। इनका नाम है भैया सिगमंड फ्रायड। इसके बारे में तो हम बात कर चुके हैं भाई, ठीक है। तो भाई सी भी नहीं था, डी भी नहीं था। अब बात करें बी की। He believed in the important reaction of others to the developing self concept which he called as looking glass self. Looking glass self मतलब मिरर में देखना अपने आप को, ऐसा कुछ कहा है। और ये कहा किसने भैया, ये कहा है, याद रख लेना आगे से, चार्ल्स हॉर्टन कुले, याद रख लेना नाम, ठीक है। इसलिए मैं लिख के लाया ताकि आपको पता रहे। ये कहाँ चला गया भैया, एक सेकंड रुक जाओ, एक सेकंड रुको, गायब मत हो भाई, अरे ये रहा, ठीक है जी, ये आ गया, ठीक है। तो नाम आपको याद रहेगा होपफुली, ठीक है, चार्ल्स हॉर्टन कुले, लिख लेना, ठीक है। हाँ, थ्योरी पढ़ी ही नहीं, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूं जिन्होंने सी कहा उनको थोड़ा सा याद रखना चाहिए था कि भाई ये तो जीन पियाजे की बात चल रही है थोड़ी थोड़ी, ठीक है, ये तो हो नहीं सकता, ठीक है। ए और बी में भी अगर आपको कंफ्यूजन है, ये भी आपको दिख रहा था भाई सुपर ईगो तो मतलब सिगमंड फ्रायड कहने वाला है, तो ए और बी में भी कंफ्यूजन है, तो आप ये मान के चले कि 50% तो आपका ठीक हो चुका था क्वेश्चन, ठीक है। चलिए बात क्लियर है, ठीक है। इसका आंसर जो अब तो याद रह जाएगा ना, ठीक है। अगर इसी प्रश्न में ये आ जाता, ठीक है, तो भाई आपका आंसर क्या हो जाना था, बी हो जाना था। मतलब इसी में अगर ये आ जाता, ठीक है, जॉर्ज हर, हर्बर्ट मीड की जगह पे अगर कुले आ जाता तो भाई ये आंसर हो जाता, सिंपल सी बात, ठीक है। चलिए क्लियर, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी तो जिनमें कुछ सीखने को मिले, ठीक है। चलिए फटाफट से दीजिए आंसर।
शाबाश शाबाश शाबाश, very good very good very good. और बात समझ में आई है तो भाई ये कर जरूर कर देना लाल पीला। चलिए जी, थैंक यू सो मच। मैंने कहा ना ये बात है बचपन से ही है कि मैं समझा अच्छा सकता हूँ, that's why I am in this field. मुझे ऐसा लगता है, मुझे और कोई काम आता ही नहीं है। ये बता दो आप फटाफट से। वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड भाई, वेरी गुड भाई, वेरी गुड भाई, वेरी गुड। सभी का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने भी दिया है वो बिल्कुल सही है, ठीक है जी, A is the right answer. जिन्होंने भी कहा है डी, जिन्होंने भी कहा है डी वो बिल्कुल सही हो जाता यदि एसिमिलेशन की जगह अकोमोडेशन लिखा होता तो, क्योंकि ये जो बात है ना, संशोधन जहां पर आ गया वो चीज हो जाती भैया अकोमोडेशन, ठीक है जी। लिखा है ना, क्या लिखा है, मॉडिफाइंग या संशोधित करना, वो अकोमोडेशन हो जाता है। और हमारे पहले से उपस्थित स्कीमा में नई जानकारी लेने की प्रक्रिया, जैसे कि जो अभी आपने कुछ नई जानकारी ली, होपफुली लास्ट क्वेश्चन में ली होगी, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है भाई हमारा एसिमिलेशन, ठीक है। और यदि आपको कोई मिसकंसेप्शन हो पहले से, किसी गलत बात का पता हो सकता है, आप उसको हटा के उसकी जगह पे दूसरा रखें कि अच्छा अच्छा इसको तो ये बोलते हैं, तो उसको हम कहते हैं भाई संशोधित जब आप करते हैं उसको हम कहेंगे क्या, अकोमोडेशन। क्लियर है, ए, ठीक है जी। हाँ, डी जो है वो अकोमोडेशन है, बिल्कुल पारुल मलिक जी, क्लियर है बात, ठीक है, क्लियर ही होगी, ठीक है। और भाई अगर आपको इनके बारे में नहीं पता तो मैं फिर से याद दिला रहा हूँ प्यारे बच्चों, ध्यान से समझ लेना, ठीक है। मैंने जब सीटेट की जो क्लासेज ली हैं वहाँ पर पूरी एक प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, थर्टी उसके अंदर वीडियोज़ हैं, ठीक है। यदि आप उनसे मेन मेन से भी अभी टाइम जिसके पास है टाइम के अकॉर्डिंग यदि आप उनसे गो थ्रू हो जाते हैं तो आप, मैं दावे से कह रहा हूँ, आप वाइगोत्स्की हुआ, पियाजे हुआ, ये जो चीज़ है ना, कोलबर्ग हुआ, इनमें मार खाने वाले नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। चलिए जी, मैच्योरेशन वाले क्वेश्चन में अकोमोडेशन हुआ मेरा, अच्छा हाँ, मैच्योरेशन वाले क्वेश्चन में इनका अकोमोडेशन हुआ है ना। जो पहले जो एक कॉन्सेप्ट बना हुआ था भाई मैच्योरेशन का मतलब तो वैसे मैच्योर होना कहते हैं, ये आदमी अब मैच्योर हो गया, नहीं, वो अकोमोडेशन था जिन्होंने कुछ नया सीखा, पुराने वाले को हटा के नया रखा, वो अकोमोडेशन, पुराने वाले के आधार पर नया सीख रहे हैं तो वो एसिमिलेशन। ओके, लर्निंग दो ही तरीके की होती है, सिंपल सी बात है। चलो भाई फटाफट से इसका आंसर दे दो जल्दी से, इजी क्वेश्चन है, इसके ऊपर टाइम हम नहीं लगाएंगे, एक सेकंड भी नहीं लगाएंगे, आंसर दे दो फटाफट से, ठीक है। आंसर जो है इसका सभी को पता है क्या, ऑप्शन नंबर ए एकदम सही, फिर भी आप बताइए दो, ठीक है। बेंजामिन ब्लूम ने ही दिया और किसने दिया है, थ्री जो डोमेन्स दिए हैं, साइकोलॉजी, साइकोलॉजिस्ट जो है डोमेन दिए हैं, थ्री डोमेन्स किसने, बेंजामिन ब्लूम ने। हालांकि तीन दिए नहीं है, आपको ही पता है, मुझे भी पता है, लेकिन फिर भी नाम तो इन्हीं का आएगा, ठीक है, हाँ ब्लूम, बिल्कुल मुझे पता था आपका सभी का आंसर सही आना है। इसका आंसर दो फटाफट से जल्दी से। आ, शाबाश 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 शाबाश, जल्दी से answer. Very good very good very good. क्या होने वाला है इस प्रश्न का आंसर, क्या लगता है? शाबाश, very good very good very good. Parul Malik, Preeti Kaushik, Jyoti Panchal, very good, शाबाश। आंसर दो भाई फटाफट से, देखते हैं कौन देता सही आंसर। गुरलीन वेरी गुड, शाबाश। Suman Sirohi very good very good, शाबाश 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 शाबाश। मैं थ्रेशोल्ड भी देख रहा हूँ भाई, अगर कम हुआ तो फिर गड़बड़, ठीक है। तो भाई वेरी गुड भाई, Anju Nayak, Renu Yadav, Nishi Kumari, Divya Nikita and Jyoti Pandey, Deepika, very good भाई, वेरी गुड भाई। मैक्सिमम का जो आंसर है, ठीक है। अच्छा हिंट नहीं दे रहा मैं, हिंट तो मैं दे ही नहीं रहा हूँ, नाम भी ना। <laughs> कशिश कनक, सागर रोहिला, पार्वती सोलंकी, पारुल मलिक जी, जिन्होंने भी आंसर दिया है ऑप्शन नंबर ए, उन्हीं का आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। देख लेते हैं क्यों है, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, क्या दिया है यहाँ पे, learning is the product of environment. यहाँ पर केवल इन्वायरमेंट की बात करी गई है, हेरिडिटी की बात ही नहीं करी गई है। अब ये देख लेते हैं किसमें केवल हेरिड मतलब केवल इन्वायरमेंट है, हेरिडिटी ना हो। Learning is a progress process that happens through experiences. बात सही है भाई, डी में बात तो आ रही है, एक्सपीरियंसेस से होता है, एक्सपीरियंसेस भी हमें इन्वायरमेंट से मिलते हैं, बात सही है, ठीक है। मैं इसको गलत नहीं कह रहा हूँ, ये सही है। और देख लेते हैं, आ, <clears throat> किसी का बीबी आया था क्या? हाँ बीबी आ रखा है भाई, देख लेते हैं। Learning is the modification of behaviour, बात तो ये भी सही है, ठीक है जी। Learning is a process that happens through both the physical and mental development of the learner. चलो जी ये बात भी सही है, मान लेते हैं, गलत तो कुछ है ही नहीं। प्रश्न में क्या दे रखा है, इन्वायरमेंट दे रखा है। Learning is through modification and remodification of the objects and individuals in the environment. Please समझो इस शब्द को, ठीक है। यहां पर केवल इन्वायरमेंट दे रखा है और केवल सिर्फ ये एक ऐसा ऑप्शन है जिसके अंदर अगेन इन्वायरमेंट दे रखा है। बात नंबर एक, मैं कोई फॉर्मूला नहीं बता रहा हूँ कि आप जो मिल जाए क्वेश्चन वाला वही, मैं वो नहीं कहना चाह रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ एग्जैक्टली ये बात लिख रखी है। लर्निंग क्या है, मॉडिफिकेशन। पहले हम एक चीज़ को मॉडिफाई करते हैं एंड रिमोडिफिकेशन, और फिर से मॉडिफाई करते हैं, मतलब वो करते रहते हैं, वो एक प्रक्रिया चलती रहती है, ठीक है। By the objects and individuals in the environment. सही तो बात कह रहे हैं, ए जो है वो अपने आप में कंप्लीट है, ए अपने आप में कंप्लीट है, दैट्स वाई यही होगा हमारा आंसर सही। बात समझ रहे हो आप, ठीक है ना। थोड़ा सा इन चीजों को लेके चला करो भाई, जो मोस्ट अप्रोप्रिएट है ना वो आंसर देना है हमारा, किसी भी तरीके से और दूसरा सब्जेक्ट नहीं है जिनमें केवल एक ही सही आंसर होता है, हमारे में एक से ज़्यादा आंसर सही होते हैं। हमें जो मोस्ट अप्रोप्रिएट है वो देखना होता है, ठीक है। और मोस्ट अप्रोप्रिएट आप देखिए ए से ज़्यादा क्या होगा भाई, सीखना वातावरण में, देखो लिखा है वातावरण में वस्तुओं और व्यक्तियों द्वारा संशोधन और पुनः संशोधन के माध्यम से होता है, सीखते रहते, ठीक है। चलिए अब दे दो आंसर जल्दी से। शाबाश शाबाश शाबाश, क्या होगा आंसर? वेरी गुड, देखते हैं। शाबाश शाबाश शाबाश, very good very good very good. Jyoti Panchal, Gurleen, Preeti Kaushik, Suman Sirohi, शाबाश, Pooja Arya and Renu Yadav, very good भाई, फटाफट से आंसर दो भाई। And Parul Malik, Kashik, Kashish Kanak and Sagar Rohila and Jyoti Pandey and Nishi Kumari and Vartika Singh, maximum का आंसर जो है वो सही है यहाँ पे। मेघा गुप्ता, पार्वती सोलंकी और जिन्होंने भी आंसर दिया है ऑप्शन नंबर सी, जैसा कि मैंने कहा मैक्सिमम का आंसर सही है, उनका आंसर एग्जैक्ट है। Option number C is right, creating, वो कुछ क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। देख लेते हैं, बिल्ड्स ए स्ट्रक्चर और पैटर्न फ्रॉम डाइवर्स एलिमेंट्स, विविध तत्वों से एक संरचना या पैटर्न बनता है। बनने का मतलब अपने आप ही क्या, ठीक है, बिल्ड का मतलब अपने आप ही क्या, क्रिएट करना हो गया, समझो इस बात, ठीक है, क्रिएट करना। ये भाई ये क्या कह रहा है, बिल्ड्स ए स्ट्रक्चर और पैटर्न फ्रॉम डाइवर्स एलिमेंट, अलग अलग एलिमेंट से एक वो बनता, तो क्रिएटिंग ही तो होगा ना, ठीक है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी होगा भैया, समझो इस बात को, ठीक है, सी इज राइट। एनालाइज मतलब विश्लेषण नहीं है यहाँ पे, विश्लेषण तब होता जब हम कहते कि भैया जो स्ट्रक्चर बना है ये किस किस चीज से बना है वो बताओ। रिमेम्बरिंग तब होता कि ये स्ट्रक्चर जो है आपके सामने ये क्या है वो बताओ, ठीक है। इवेल्युएटिंग तब होता कि ये जो स्ट्रक्चर बना हुआ है ये किस काम आता है वो बताओ, ठीक है। लेकिन यहां पर स्ट्रक्चर बनाने की बात चल रही है तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है जी। इंग्लिश में नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए, तभी मैंने कहा है बाइलिंगुअल पढ़ो, दोनों भाषाओं में पढ़ो, बढ़िया से आंसर दो, ठीक है। हाँ, आपकी जो राइटिंग सॉरी रीडिंग है वो ज़्यादा फास्ट होनी चाहिए, इस बात को मान के चलना। जल्दी से बता दो, बकवास क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दे दो भाई, ठीक है। इसके बारे में मैं इसके पास में टाइम वेस्ट कर ही नहीं रहा हूँ, खुद ही आंसर बता रहा हूँ, बाकी आप भी बता ही देना, ठीक है। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी ही रहना है भाई। आपको पता है बर्थ टू टू इयर्स की बात चल रही है, तो भाई सेंसरी मोटर स्टेज की बात चल रही है, तो भाई इंद्रियों के माध्यम से ही करेंगे, है ना। बताना क्या है इसमें, है ना, एजुकेशन। आगे चलते हैं फटाफट से, क्या है? <coughs> शाबाश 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 शाबाश, इसका आंसर दो अब जल्दी से, नेक्स्ट करके लिखना शुरू कर देना प्लीज। क्या होने वाला आंसर? वेरी गुड, शाबाश शाबाश शाबाश, ज्योति पांचाल, मेघा गुप्ता, वेरी गुड, शाबाश, Gurleen, Parul Malik, Suman Sirohi and Sagar Rohila, Vartika Singh and Preeti Kaushik and Deepika and Suman Sirohi. अरे हटा दिया आपने आंसर, ठीक है। एंड भाई शारदा सोलंकी, जी हाँ, बी जो है वो बिल्कुल सही बात है, ठीक है। जिन्होंने डी दिया है या सी दिया है, एक बार दोबारा देखना, ठीक है। क्या है भाई? समाजीकरण एक सतत प्रक्रिया है। सतत मतलब आगे चलती रहती है। अभी आगे चलती कैसे है, ये आगे कैसे चलेगी भाई? समाज के सदस्य अपनी संस्कृति को अगली पीढ़ी तक पहुंचाते हैं, बताते हैं ना माता पिता, ठीक है। इस तरह समाज बाहर निकलता है, मतलब बाहर निकलता है मतलब एमर्ज होता है, यहाँ पर लिखा है कुछ, ठीक है। Members of society transmit their culture to next generation and the society continues to exit. Exit नहीं होगा, मतलब बाहर एमर्ज निकलना होना चाहिए था सही, अगर समझे तो, कि भाई उभरती रहती है, बाहर निकलती रहती है, एग्जिट तो भाई बाहर हो गया, ठीक है। आ, यहाँ पे देख लेते हैं भाई, सोसाइटी इंटेंड्स टू कौन सा दिया था आपने आंसर? डी दिया था किसी ने। Children learn their language, custom, norms and values, नहीं ये चीज़ नहीं होगी भाई। इसका मतलब क्या है? सतत प्रक्रिया, मतलब आगे बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है। बढ़ना बढ़ाएगी कहाँ से? जब हम अपने माँ बाप से जो है वैल्यूज़ को लेंगे और फिर आगे अपनी जो प्रोजेनी है उन तक पहुँचाएंगे। यही तो मतलब है इस बात का, ठीक है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है, क्लियर है। बी आंसर होगा। हाँ बी है सर, मेरा गलती से दिया गया था। चलिए जी सुमन से भाई मैंने देख लिया जब आपने डिलीट किया था, ठीक है। तो भाई आंसर सही है। शाबाश, जल्दी से बता दो भाई, वेरी गुड, जल्दी से बताओ। अब यहां पर आपको कुछ सीखने को मिलने वाला है शायद। आंसर बताओ जल्दी से, फिलहाल तुक्का लगाओ, फिर उसके बाद में देखते हैं, सीखते हैं कुछ। शाबाश शाबाश शाबाश, very good very good very good, शाबाश, वेरी गुड। जिसका आंसर सही आएगा मैं नाम लिखने वाला हूँ, दोबारा मत देखना, कभी लिख दो ए बी सी डी, है ना, वो मत कर देना भाई, ठीक है। चलो भाई, शाबाश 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 शाबाश, very good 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 very good, शाबाश शाबाश शाबाश, Very good very good very good. देखते हैं किसका आंसर सही आता है। अभी आप सोच में होंगे कि भाई सारे ही आ गए हैं, मैं रुका नहीं हूँ, आमतौर पर मैं रुक जाता हूँ ना, ठीक है, वही चीज़ पकड़ने वाले हैं आप, ठीक है। यहाँ पर जो सही आंसर है वो क्या है भाई, सबसे पहले आया भाई मेघा गुप्ता जी का, ठीक है, मेघा गुप्ता जी का आंसर सही है और उन्होंने टाइप करके बताया कितना फोर टाइप्स के होते हैं, ठीक है जी, फोर टाइप्स के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं भाई, ठीक है। चार प्रकार के कौन से कौन से होते हैं भाई, आपने तीन लिखे भाई, सोशल, इमोशनल, कॉग्निटिव, है ना। गुड इवनिंग सोनाली गुप्ता जी, कैसी हैं आप? बता देता हूँ कौन से कौन से होते हैं भाई। एक तो होता है कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन, ठीक है। अब पहली बात तो ये समझ लो कि ये बात किसकी कर रहे हैं, पहले इसको हटा देता हूँ, चलो भाई वापस, ठीक है। पहली बात एक बार समझ लो, ये किन स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं, है ना, किन बच्चों की बात कर रहे हैं। सही कह रहा हूँ ना सागर रोहिला जी, है ना, जब सही आता तो मैं रुक जाता हूँ, तो आपको लगा कि नहीं अभी भी है। हाँ कशिश जी आपका भी बिल्कुल सही था, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। देख लेते हैं भाई, <clears throat> यहाँ पर ये जो शब्द है ना जरूरतों, यहाँ पर ये जो शब्द है जरूरतों या आवश्यकताओं, ये जो शब्द है, या यहाँ पर जो ये नीड्स जो लिखा है ना, ये लिखा गया है भाइयों, समझ लेना ध्यान से, ये लिखा गया है स्पेशल बच्चों के लिए, ठीक है जी, ये लिखा गया है स्पेशल बच्चों के लिए, ठीक है, या हम कहेंगे भाई सी डब्ल्यू एस एन के लिए, ठीक है, चाइल्ड विद स्पेशल नीड या चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, उसके बारे में लिखा गया। ये जो नीड्स हैं ये वो वाली नीड्स हैं, ठीक है। अब जो नीड्स हैं उनको एक बार समझ लेते हैं, चार तरीके की जो नीड्स हैं वो देख लेते हैं भाई कौन सी कौन सी है, ठीक है। सबसे पहली क्या है भाई, आपने देख लिया था, फिर से देख लो हमारा क्या जा रहा है, कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन, ठीक है, देख लेते हैं फिर समझते हैं इसके बाद। कॉग्निशन एंड लर्निंग, उसके बाद social, emotional and mental health difficulties. अब यहां से आपने समझना शुरू कर दिया होगा कि भाई डिफिकल्टीज आ गया, इसका मतलब बात उनकी चल रही है, ठीक है। And sensory and physical needs, ठीक है। अब यहां पे अगर हम देखें तो भाई कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन किसको प्रॉब्लम होती होगी भाई, जिस बच्चों को ऑटिज्म है उनको होती होगी, ठीक है, या जिन बच्चों को भाई बोलने सुनने में प्रॉब्लम है उनको होती होगी, होती होगी ना, उनकी बात चल रही है। चार प्रकारों में बांटा गया है। पहला क्या है, कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन में जिनको प्रॉब्लम होती है, ठीक है। कॉग्निशन एंड लर्निंग में किसको प्रॉब्लम होती होगी, आईडी जो है, इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड जो बच्चे हैं उनको होती होगी, ठीक है। या जो बच्चे भाई जो मतलब ना तो आईडी की कैटेगरी में आते हैं ना ही वो नॉर्मल की कैटेगरी में आते हैं, जो बीच में जो बच्चे रह जाते हैं उनके होते होंगे, जो स्लो लर्नर्स हैं उनको होती होगी। उसके बाद में भाई social, emotional and mental health difficulties, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं, ठीक है, जिनके सामने जैसे कि मैं कहूँगा भाई एडीएचडी जो होते हैं, ठीक है, इनके साथ में दिक्कत होती है या नहीं होती? होती है। उसके बाद में भाई सेंसरी एंड फिजिकल नीड्स किसी किसी को होती होगी, जैसे कि मैं कहूँगा भाई किसी को लोकोमोटर डिसेबिलिटी है, ठीक है, चलने फिरने में है, कोई अंग भंग हो सकता है, ठीक है, कुछ भी अगर हो सकता है, ठीक है, तो ये जो है ये चार कैटेगरीज बांटी गई है, इन चीज़ को आप याद रखना, ठीक है। चाहो तो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, इसको कहो तो मैं हटा देता हूँ अभी, ठीक है। आंसर क्या होगा, यहाँ पे चार प्रकार हैं, ये चार प्रकार ये ये हैं, और यहाँ पे जो बात की गई है ना, हाँ ओसीडी भी आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो भाई आ, ठीक है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर भी आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब कहने का ऐसा कुछ है, ये चार आप याद रख लेना, ओके। चलिए फटाफट से, चलिए फटाफट से चलते हैं आगे, देख लेते हैं भाई जल्दी से। शाबाश, आंसर क्या होने वाला है इसका जल्दी से बता दो, इजी क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दे दो आप। ले लिया स्क्रीनशॉट, अरे स्क्रीनशॉट के लिए मैं बाहर तो गया ही नहीं, ठीक है। अरे कमाल कर दिया सागर रोहिला जी, मैंने बताया तो था कि पूरी दुनिया में आपके जैसा कोई नहीं है, इस चीज़ को समझो कितने यूनिक हो आप, है ना, कितने खास हो, बस उस चीज़ को भूले बैठे हो, यहाँ पे दिक्कत है। और आपकी लाइफ के लिए आप ही जिम्मेदार हैं, आप ही करेंगे जो कुछ भी करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए तो भाई लड़ना तो पड़ेगा, और जो डर है वो कहीं ना कहीं लॉस करेगा, बेनिफिट नहीं करने वाला इस टाइम पे, ठीक है। तो डरो मत बिल्कुल भी, एकदम बिंदास होकर जाओ, मैं सच बता रहा हूँ भाई। चलो पहले इसका आंसर देख लेते हैं, ठीक है, फिर मैं बताता हूँ क्या है भाई। मैक्सिमम का जो आंसर आ रहा है भाई B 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 B, लेकिन यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, एकदम सही, ठीक है जी। मेरे भाइयों बात को समझो, समझ लो, रिमेम्बरिंग है ये। क्या कह रहे हैं भाई, परिभाषित करना, इसकी परिभाषा दो। अब ये परिभाषा कैसे दी जा सकती है, तो याद रख के दी जा सकती है, ठीक है। देखो डिफाइन करना, क्या आपने नहीं पढ़ा कि जो आ, नो आप कहेंगे भाई नो का मतलब तो जानना, और जानता तो भाई आदमी तब है जब वो उसको समझ जाता है। लेकिन क्या आपको याद है कि ब्लूम्स टेक्सोनोमी में जो सबसे पहले जो नीचे लिखा हुआ था वो तो नॉलेज था, रिमेम्बरिंग तो बाद में हुआ, रिमेम्बरिंग तो बाद में किया गया, 2001 में किया गया, 1956 में तो यही था, नॉलेज ही था। नॉलेज का मतलब यहाँ पर क्या था उनके अकॉर्डिंग कि भाई आप ये जानते हो ये क्या लिखा है 1956, आप जानते हो, तो ये आपने रिमेंबर किया हुआ है। समझो इस बात को, क्या आप जानते हैं ये के लिखा हुआ है, आप जानते हैं एन लिखा हुआ है, आप जानते हैं। जानने का मतलब यहाँ पे वो नॉलेज, वो ज्ञान नहीं है, यहाँ पर आपको याद है या नहीं है, ठीक है। अगर मैं लिख दूं ये कितना लिखा हुआ है, आप इसको जानते हैं, डू you know, ये नो ये वाला नो है, वो वाला नो नहीं है, समझने वाला नो नहीं है ये, ठीक है। तो भाई इस चीज़ को समझो। आगे क्या लिखा है, लेबल करना किसी चीज़ को, है ना, ये गधा है, ये घोड़ा है, वो भी कैसे होगा, रिमेम्बरिंग से होगा, है ना। एंड लिस्ट, लिस्ट बनाना, ये सारी चीज़ें जो हैं भाई वो याद से रिलेटेड हैं, समझने से नहीं है, बोध से नहीं है ये चीज़ें। जहां पर एक चीज़ को फिर से समझ लो भाई, जहां पर भी ये आ जाए ना परिभाषा या परिभाषित करना, वहां पर आपको एग्जैक्टली ये समझ लेना है कि ये चीज़ तो रिमेम्बरिंग से है, ये चीज़ तो रिमेम्बरिंग से है। जैसे कि अभी मैं कहूँ कि भाई what is the third law of motion, तो आपने रिमेंबर कर रखा है, वो याद कर रखा है। समझो इस बात को। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। समझ रहे हो बात को, ठीक है, समझ रहे हो तो एक बार भाई वो दिखा देना लाल पीले से, ठीक है। फिर चलते हैं आगे। ऐसा फील नहीं करना है भाई। हाँ मैं एक बात बता रहा था, देखो भाई आपको पता ही है, ठीक है, कि बैकग्राउंड कैसा है। बैकग्राउंड मतलब, मतलब आपको पता है कि भाई हरियाणवी कल्चर कैसा होता है, ठीक है। मैं अपनी बात बता रहा हूँ, मैं एग्जाम से पहले जितनी तैयारी होगी होगी, ठीक है, उसके बाद में फिर जब क्लास में जब जाते थे ना, मतलब एग्जाम देने के लिए, एग्जाम मतलब कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर इन्विजिलेटर भी अननोन है, जो बाकी के जो बच्चे बैठे हैं वो भी सारे अननोन हैं, ठीक है। तो मतलब ये मान के चलो कि बिल्कुल ही जो मतलब एक अजीब से जो बच्चे होते हैं ना, मतलब जो गली छाप जो होते हैं, सड़क छाप जो होते हैं, है ना, उनके जैसे सा ड्रेसअप करके ऐसे मतलब कॉलर वॉलर उठा के आराम से मस्ती से घूमते घामते, आपको पता ही भाई, है ना, हमारी चाल ढाल भी कुछ और ही हो जाती है, ठीक है, वैसा सा बन के जाता था अपना आराम से, कूल, बिल्कुल कोई टेंशन नहीं, कुछ नहीं करना, ठीक है। और भगवान की दया से कई टेस्ट मेरे क्लियर हो रखे हैं, ठीक है, गवर्नमेंट जॉब भी कर रखी है, ठीक है। तो मतलब कहने का मुद्दा ये है, मतलब ये है कि उस टाइम पे तो इतने कूल हो जाओ कि भाई दुनिया में कुछ भी नहीं है, अरे एग्जाम है, कुछ भी नहीं है, ठीक है, सही कह रहा हूँ मैं। मतलब इन्विजिलेटर को भी लगता था यार ये पेपर देने आया है ये, मतलब सच में, मतलब ये चीज़ लेके आओ अपने मन में कि भाई टेंशन वेंशन है ही नहीं, पेपर कुछ है ही नहीं, ठीक है। जब आप ये समझोगे ना कुछ नहीं है, तभी वो हो जाएगा कुछ नहीं है। हाँ उससे पहले जितना पढ़ना है पढ़ लो, डरना है डर लो, एग्जाम से पहले एकदम से बिंदास हो जाओ, है ना, जस्ट पहले अप्रोक्सीमेटली एक रात पहले तो हो ही जाओ, ठीक है। हाँ हाँ पेपर ही तो है, क्या हो गया, है ना। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। डरना नहीं है बिल्कुल भी, जितने कूल रहोगे, जितने रिलैक्स रहोगे, उतना ज़्यादा आपका माइंड काम करेगा। इस बात को समझ के चलना और इस तरीके से लेके चलना कि यार कमाल है, मेरे सामने ठहर सकता है ये, हो ही नहीं सकता। आगे आ जाओ, जल्दी से बता दो, ये तो खत्म प्रश्न है, डर नहीं लगना, यही तो मैं कह रहा हूं, डरना ही नहीं है।
डरना ही नहीं है। इसका आंसर दे दो फटाफट से। और मुझे सच में याद है दो तीन बार तो ऐसा भी हुआ है कि मतलब मैं इन्विजिलेटर से ही मतलब ऐसे ही मैडम कित लिखूं नाम, इस तरीके से, मतलब ऐ नहीं, मतलब फालतू में फुकरापंथी, आप समझ रहे हो। चलिए, राइस स्मार्ट क्यों है इस चैनल का नाम, ठीक है। तो राइस की भाई फुल फॉर्म है, ठीक है, Roy institute of competitive examination, और स्मार्ट तो हम हैं ही, ठीक है। मतलब स्मार्ट हम है का मतलब ये है कि भाई आ, स्मार्ट मतलब ऑनलाइन जो है वो है, प्लेटफॉर्म है, दैट्स वाई। आंसर तो ए ही है, ठीक है, ए सही है भाई, क्योंकि दोनों एक ही श्रवण बाधित भी और सामान्य बच्चा भी एक ही स्कूल में जहाँ पर पढ़ेंगे तो उसको तो समावेशी बोलते हैं, विशेष नहीं बोलेंगे, पृथक नहीं बोलेंगे, व्यावसायिक नहीं बोलेंगे, सबको पता है इसका तो, ठीक है। आगे बताइए भाई फटाफट से, राइस स्मार्ट का रहस्य पता चला? राइस का मतलब चावल कतई नहीं है, राइस का फुल फॉर्म मैंने अभी बताई है, बस वो याद रखना है। किस्मत नहीं, मैं कह रहा हूँ कूल माइंड होगा, तुक्के भी तभी लगते हैं, कॉन्फिडेंस होना चाहिए ना। अरे वाह, अरे वाह, क्या कह रहे हो भाई। आ, चलो चलो, शाबाश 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 शाबाश, very good very good very good very good very good. यहाँ पर जो सबसे पहले और सबसे सही आंसर जो आया ना, वो आया भैया ज्योति जी का, ज्योति पांचाल, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं भाई, ठीक है। देख लेते हैं अब क्या है प्रश्न में, क्या है। नियंत्रित परिस्थितियों में अवलोकन की प्रक्रिया को इस प्रकार कहा जाता है, इंटरव्यू कहा जाता है। नियंत्रित परिस्थितियां होती है, नियंत्रित का मतलब यह है कि भाई जो मतलब इंटरव्यू देने वाला है वो यहाँ बैठेगा, इंटरव्यू लेने वाले जो है वो वहाँ बैठेंगे, नियंत्रित है ना। इतने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस तरीके से पूछे जाएंगे, आपको ऐसे एंटर करना है, इस तरीके से अपना नाम बताना है, अपना रिज्यूमे देना है, वो सारा नियंत्रित है ना, कंट्रोल्ड है ना। और उस टाइम पे करते क्या है, उस टाइम पे करते क्या है, ऑब्जर्व ऑब्जर्व करते हैं, अवलोकन करते हैं, यही तो करते हैं। तो क्या कहेंगे उसको, साक्षात्कार नहीं कहेंगे, है ना। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। प्रयोग नहीं होगा, वो प्रयोग नहीं होगा, ठीक है। हाँ, बाद में आंसर, अच्छा सर जी सॉरी, बाद में मैंने आंसर क्या, बाद में मैंने आंसर क्या चेंज कर दिया, अच्छा बाद में चेंज कर दिया। चलिए ए जो है वो सही है ना। अच्छा एक्सपेरिमेंट में भी तो ये देखिए, पहले मैं यही बता रहा हूँ, पहली बात तो ये आप अपने घर पे बैठ के एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, मान के चलिए, या आप स्कूल में भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, आप वो कर रहे हैं, ठीक है। पहली बात तो नियंत्रित स्थिति, नियंत्रित परिस्थितियों में, है ना, कंट्रोल्ड कंडीशंस की बात चल रही है यहाँ पे तो, ठीक है, कहीं ना कहीं भाई कंट्रोल तो उसमें भी है, ठीक है। The process of observation, उसमें जब हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, क्या केवल प्रोसेस ऑफ ऑब्जर्वेशन होती है? जब हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं तो क्या केवल ऑब्जर्वेशन होती है? क्या कुछ नया इन्वेंट नहीं हो सकता है? आप इस चीज़ को समझ, जब हम एक एक्सपेरिमेंट करें भाई ये होगा तो क्या होगा, उसका एक रिजल्ट आता है, ठीक है। जबकि मैं कहूँगा इंटरव्यू में तो हमें केवल और केवल ऑब्जर्वेशन ही तो करनी है। मैं आपकी बात गलत नहीं कह रहा हूँ, एक्सपेरिमेंट में भी होता है, लेकिन अगर इस चीज़ को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये तो प्योरली इसकी ही बात चल रही है, प्योरली इसी की बात चल रही है। एक्सपेरिमेंटेशन में कुछ और भी हो सकता है, लेकिन इसमें तो कुछ और होता ही नहीं है, ठीक है। हाँ, बात समझ में आ रही है? आगे चलते हैं फटाफट से। ये बकवास प्रश्न है, मैं आंसर देके फटाफट से चलता हूँ भाई। इसका आंसर जो है आप भी बता देना, कभी सोचोगे सर ही दे देंगे, हमें क्या करना है। आंसर होगा option number C, attention deficit hyperactive disorder, ठीक है, एडीएचडी की फुल फॉर्म होती है, ठीक है। आगे चलते हैं फटाफट से, जल्दी से इसका आंसर दे दो आप। एपिस्टेमोलॉजी क्या है? शाबाश, हाँ उसका सी था, अब इसका बता दो जल्दी से। वेरी गुड भाई, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश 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 शाबाश, आंसर वेरी गुड भाई, शाबाश शाबाश। इसका आंसर चल रहा है, पिछले का चल रहा है, ये तो बता दो। बी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है, very good very good, C भी आ रहा है, प्रीति कौशिक भी आ, ए भी कह रहे हैं, मोना बी भी कह रहे हैं, अंजू नायक भी ये कह रहे हैं। अब जो हिंदी वाले हैं ना वो बिल्कुल सही जाएंगे, है ना, जो इंग्लिश वाले वो उलझने वाले हैं, ठीक है। नाम से ही दिख रहा है भाई, ज्ञान मीमांसा, ज्ञान का सिद्धांत, यही तो होगा, है ना, ज्ञान मीमांसा, है ना, एपिस्टेमोलॉजी। यदि आपने हिंदी की तरफ देखा होता तो आप कहते हैं ओ माय गॉड, यही तो है, ठीक है। ज्ञान का सिद्धांत मतलब भाई ज्ञान जो है वो कैसे होता है, ठीक है। उपयोगिता नहीं होगी मीमांसा कि ज्ञान का उपयोग क्या है। एपिस्टेमोलॉजी, एपिस्टेमोलॉजी, ठीक है, समझो इस बात को। ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा होता है कि भाई किन सिद्धांतों पर कार्य करता है, ज्ञान कैसे होता है, क्या होता है, वो चीज़ें होती हैं इसके अंतर्गत, ठीक है। घटना नहीं होता है, ज्ञान का स्रोत भी नहीं होता है। क्या आप ज्ञान मीमांसा हैं? यदि आप किसी बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो क्या आप ज्ञान मीमांसा कहलाएंगे? नहीं, ज्ञान के कुछ सिद्धांत होते हैं, उनको कहा जाता है ज्ञान मीमांसा, ठीक है, समझ लेना, ठीक है। लॉजी से भी आ गया, चलिए जी, एपिस्टेमोलॉजी, हाँ ठीक है, थ्योरी ऑफ नॉलेज होता है, याद रख लेना थोड़ा सा। Sometimes Hindi is much better than English, बिल्कुल, तभी मैं कहता हूँ कि दोनों में पढ़ो, ठीक है। जल्दी से बता दो अब इसका आंसर फटाफट से। शाबाश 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 शाबाश, वेरी गुड, इसका आंसर दे दो। मिल जाएगी जी अगर आप कहेंगे तो। ज्योति पांडे जी आप एक बार कह दो पीडीएफ मिल जाएगी, बताओ पीडीएफ मिले या ना मिले, जल्दी से बता दो। मिल जाएगी भाई, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। हाँ भाई, अंजू नायक, ज्योति पांचाल, कीर्ति सिंह, पूजा आर्य एंड रेणु यादव, पारुल मलिक, सुमन सिरोही। भाई आपने कहा नहीं है कि पीडीएफ दे या ना दे, बता दो एक बार final. Vartika Singh and Vartika Singh D कह रहे हैं भाई, पूजा शर्मा, सागर रोहिला एंड कशिश कनक एंड प्रीति सिंह जी मिलनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है, मिलनी चाहिए, ठीक है, मिलेगी, ठीक है। आंसर भाई सी है, जो डी वाले हैं एक बार उनको भी देख लेते हैं, ठीक है, पहले सी को देख लेते हैं, ठीक है। चलिए जी, I was correct, बिल्कुल मिल जाएगी, कोई इशू नहीं है, ये तो होता ही है हमारे पास, ठीक है, तो मिल जाएगी, कोई इशू नहीं। मैं जो है आज जाते वक्त इसको सेव करके अपने नंदलाल जी को मैं भेज दूंगा, ठीक है, और वो फिर आपको कल प्रोवाइड कर देंगे, कोई इशू नहीं है। देख लेते भाई, what do you understand by, by promoting होना चाहिए, promote the child's mental development, भाई बच्चे की मेंटल डेवलपमेंट को प्रमोट करना, मेंटल डेवलपमेंट को प्लीज़ अब समझ के चलना, ठीक है। डी को देख लेते हैं, keeping the child safe, free from harm, ये कहीं ना कहीं फिजिकल उससे नहीं जा रहा है थोड़ा सा, देख लेते हैं फिर भी। प्रोवाइडिंग शेल्टर एंड क्लोथिंग, किसके लिए चल रहा है ये, थोड़ी फिजिकल हेल्थ की बात चल रही है मुझे ऐसा लग रहा है। Preventing and attending to illness, ये भी भाई फिजिकल इलनेस होगा, है ना। अब यहाँ पे देख लेते हैं प्रोवाइडिंग इमोशनल सिक्योरिटी, आपको लगता है कि भाई यदि किसी कोई इमोशनल सिक्योरिटी नहीं है तो उसके मेंटल जो वो है हेल्थ पर असर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, पड़ना चाहिए, ठीक है। सोशलाइजेशन, यदि आप सोशल हैं या नहीं है तो आपकी मेंटल हेल्थ पर असर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, सोचना एक बार, ठीक है। नर्चरिंग मतलब आपका पालन पोषण, ठीक है, and giving affection to the child, ये बड़ा ज़रूरी है भाई, ये बड़ा ज़रूरी है, ठीक है। बच्चे को अफेक्शन मिलना, प्यार मिलना, ठीक है, स्नेह प्रदान करना, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो आप अगर थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना, ये डायरेक्टली हमारी मेंटल हेल्थ के से रिलेटेड है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर, ठीक है। स्वास्थ्य क्लिनिक वगैरह ये फिजिकल की बात चली जाती है, ठीक है, तो आंसर होगा सी, ठीक है। आ, चलिए जी कमलजीत कौर जी, अगर ऐसा आपको लगता है तो thank you so much ji, I was correct, yes you were correct, ठीक है। गुड इवनिंग नेहा गुप्ता जी, नेहा गुप्ता कासगंज, अच्छा चलिए ठीक है, देख लेते हैं फटाफट से। एजुकेटम का अर्थ क्या है, इसके, इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे अभी, ठीक है। चलो आप फिलहाल आंसर दें, फिर देखते हैं भाई क्या होगा, जल्दी से बता दो फटाफट से, या फिर वहीं पे लिखेंगे। शाबाश, बताओ क्या होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग।
शाबाश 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 शाबाश, very good very good very good very good. Vartika Singh, Jyoti Panchal and Anju Nayak and Sagar Rohila, शाबाश शाबाश शाबाश। Deepika, Rajesh Sharma, Renu Yadav, Preeti Kaushik, very good very good very good very good. Jyoti Pandey and Pooja Arya, शाबाश शाबाश। आंसर दो फटाफट से, देखते हैं क्या होगा। शाबाश शाबाश शाबाश। Parul Malik, very good very good very good. Neeraj Gupta and Nishi Kumari and Pooja Sharma, very good, शाबाश शाबाश शाबाश। अब एक चलिए कीर्ति सिंह, अब एक थोड़ा सा थोड़ा सा समझ लेते हैं, आपके जो आंसर आ रहे हैं आने देना, कोई इशू नहीं है, ठीक है, क्या पता सही आ जाए, ठीक है, देख लेते हैं थोड़ा थोड़ा। आपने भी भाई खूब सुना होगा, पढ़ा होगा, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। जो हम ये मानते हैं कि भाई जो एजुकेशन शब्द है वो तीन शब्दों से बना है, ठीक है जी। पहला शब्द क्या था? एजुकेयर था, ठीक है, एडुसियर है, स्पेलिंग देख लेना भैया, ये ए आर ई है, ये सी ई आर ई है, ठीक है, और एक है एडुकेटम, ठीक है जी। यहाँ तक बात आ रही समझ में? इस चीज़ को थोड़ा समझ लेना, फिर उसके बाद में आपको ये कभी भी परेशान करने वाला नहीं है, थोड़ा सा समझ लेना ध्यान से, ठीक है। अभी मैं ये कहना चाह रहा हूँ भाई, थोड़ा समझ लेना, ये तीनों चीज़ें क्या है भाई, एजुकेशन से रिलेटेड है, शिक्षा से रिलेटेड है, यहाँ तक तो बात सही है। अब एक तो शब्द है ये एजुकेयर, केयर का मतलब केयर करना, केयर का मतलब आप समझ के चलो भाई केयर करना होता है यहाँ पे, ठीक है। केयर करना मतलब किसी की देखभाल करना, ठीक है, देखभाल कौन करेगा, कोई और, समझ के चलना, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम देखें एडुसियर है और एडुकेटम है, ठीक है। यहाँ पर एक बात को समझना है, दो फिलोसफी हैं, दो अलग-अलग फिलोसफी हैं। एक तो ये होता है कि भाई जो टीचर है, ठीक है, वो बच्चे को ग्रो करता है, ठीक है जी, जो टीचर है वो बच्चे को सिखाता है, टीचर सेंटर्ड आप समझ रहे हैं। एक फिलोसफी ये भी है कि जो बच्चा है ना उसके अंदर सब कुछ पहले से ही मौजूद है, ठीक है, जो बच्चा है उसके अंदर सब कुछ पहले से मौजूद है। हमारा कार्य पता है क्या है, बीइंग ए टीचर हमारा काम क्या है, उसको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना ताकि वो ग्रो कर सके अपने अकॉर्डिंग, अपनी क्षमताओं के अनुसार, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे देखिए, मुझे बड़ा अच्छा लगता है एग्जाम्पल देना, ठीक है, मान के चलना, ठीक है, एक चीज़ को समझना, ना समझ में आया तो पता ना, ठीक है। मान के चलो कि भाई ये गुठली है, गुठली किसकी, आम की, ठीक है। अब एक तो गुठली ये है भाई, आपने इसको मान के चलते हैं, आपने दो आम खाए, ठीक है, एक आम की गुठली को आपने आग में फेंक दिया, खत्म। दूसरे आम की गुठली को आपने क्या किया, किसके नीचे लगा दिया? ज़मीन के नीचे उगा दिया, आपने उसको पानी दिया, ठीक है, और भाई जो भी है खाद वगैरह जो भी है वो दिया। अब वो बड़े होकर क्या होगी भाई, एक बहुत बड़ा वृक्ष बन गई, ठीक है जी, मान के चलते हैं भाई एक बहुत बड़ा वृक्ष बन गया और इसके ऊपर भाई आम वगैरह आ गए, पत्ते आ गए, सब कुछ हो गया, ठीक है, दो अलग अलग थे। अब इस चीज़ को समझना, एक थ्योरी ये भी कहती है, एक सोच ये भी कहती है, एक फिलोसफी ये भी कहती है कि ये जो वृक्ष बना है ना, जो इतना विशाल वृक्ष बना है, ये सब कुछ, इसका सब कुछ इस गुठली के अंदर ऑलरेडी मौजूद था। ये पूरा का पूरा पेड़, इसके ऊपर लगने वाला हर पत्ता, हर आम, हर फूल, हर टहनी इसके अंदर ऑलरेडी मौजूद थी, थी तभी तो आई, अगर होती ही नहीं कहाँ से आती। अगर मैं आपसे कहूँ कि आप कुछ भी करके, कुछ भी करके, कुछ भी करके और कुछ भी करके इस आम के पेड़ से क्या एक भी सेब निकाल सकते हैं? छोटी सी बात को एक बार समझना, क्या आप इस आम के पेड़ से एक भी सेब निकाल सकते हैं कुछ भी करके? कलम वगैरह मत लगाना सेब की, इसी आम से ही निकालना है। नहीं निकाल सकते ना। क्यों नहीं निकाल सकते? क्योंकि इस गुठली के अंदर वो सेब था ही नहीं, इस गुठली के अंदर तो आम थे, तभी तो निकलेंगे ना। तो सेम एक फिलोसफी ये भी कहती है कि बच्चे के अंदर सब कुछ होता है ऑलरेडी, आपको जस्ट उसको एक इन्वायरमेंट देना है, उसको फैसिलिटीज़ देनी है, उसको गाइडेंस देनी है, उसके अंदर जो भी कुछ है वो मैक्सिमम निकलने का मौका देना है, अपने आप निकलेगा। आप समझ रहे हो, बच्चे के अंदर सब कुछ है। तो यहाँ पर दो अलग अलग फिलोसफीज होगी, एक तो कह रहा है कि भाई टीचर करेगा और एक कह रहा है बच्चे के अंदर सब कुछ है, आपको जस्ट फैसिलिटीज़ देनी है, वो अपने आप ग्रो करेगा। अब यहाँ से इन दो दो चीज़ों को समझ लो, ठीक है। जो टीचर की बात कर रहा है, जो टीचर को महत्व दे रहा है, वो है भैया के टम। दिख रहा टम, टम मतलब टीचर से रिलेट कर लेना, ठीक है। ये बात करेगा टीचर की। और जो सीयर है, है ना, हालांकि इसमें भी सी है, ऐसा मत बोलना, ठीक है, लेकिन इसमें टी नहीं है, इन दोनों में टी नहीं है, टी मतलब टीचर लगा लो, ठीक है। केयर मतलब तो केयर हो ही गया। अब जो तीसरा जो बच गया, यहाँ से सी से लगा लेना भाई, यहाँ पे बच्चे का मतलब है, मतलब सी का मतलब है चाइल्ड। बात समझ में आ रही है आपको? बात पल्ले पड़ रही है, ठीक है। अब थोड़ा सा इस चीज़ को समझ लेते हैं कि इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा सा देख लेना, आपको समझ में आ ही जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अब यदि आपसे पूछा जाए, अब यदि आपसे पूछा जाए कि भाई एडुकेयर क्या है, तो एडुकेयर के लिए भाई जो शब्द है वो आप वो देख लेंगे भाई, थोड़ा थोड़ा रिलेट भी कर लेना, ठीक है। एडुकेयर का मतलब है to bringing up, to bring up, to rise, टू नरिश। अब यहाँ पे आप तीनों ही इनको देखें ध्यान से तो आप ये पाएंगे कि यहाँ पे केयर की जा रही है, यहाँ पर केयर की जा रही है टू ब्रिंग अप, है ना, उगाना या बाहर निकालना, ठीक है, टू राइज, ठीक है, और टू नरिश, किसी का पालन पोषण करना। आप समझ रहे हो, केयर की जा रही है। बात नंबर एक। अगर हम बात करें सीयर की, एडुसियर की, एडुसियर का मतलब है to lead out. Lead out का मतलब है कि जो ऑलरेडी प्रेजेंट है उसको बाहर निकालना है, लीड आउट, ठीक है। टू ड्रॉ आउट, अगर ये शब्द आते हैं तो मतलब सीयर है। एंड टू ब्रिंग फ्रॉम, समझ रहे हो बात, समझ रहे हो? ये कुछ वर्ड्स हैं जो आपको रिलेट कर लेने किसके साथ, इनके साथ। और जो बचा तीसरा वो क्या है, एडुकेटम। सीधी सी बात है, एक्ट ऑफ टीचिंग और training, act of training educatum, act of teaching educatum. इस चीज को आप लेके चलना, ठीक है, थोड़ा समझ लेना, I think समझ में आ भी गया होगा, ठीक है। अब अगर इस हिसाब से लेके चले, अब इसका आंसर क्या होने वाला है बता दो एक बार फटाफट से। आंसर तो आ ही गया आपके सामने डी, ठीक है। अब इसका आंसर आप होपफुली समझ रहे हैं कि भाई अगर पूछा है एडुकेटम तो मतलब टम का मतलब क्या होगा, टीचर या टू टीच या टू ट्रेन। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? आप मेरी बात समझ पा रहे हैं भाई? ठीक है, थोड़ा समझ लेना इस बात को, ठीक है। ये, ये होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, है ना। दो अलग अलग फिलोसफीज भी समझ में आ गई होंगी, ठीक है। और अगर समझ में आ गए हैं तो लाल पीले से एक बार दिखा देना ताकि मुझे पता चल जाए कि हाँ आपको समझ में आ गया है, ठीक है। और इनको थोड़ा सा याद कर लोगे ना, थोड़ा सा रिलेट ही तो करना है। आप शब्दों को देखोगे ना, आपको अपने आप सेंस मिल जाएगी कि हाँ ये तो यही कहना चाह रहा है। यहाँ पे देखो ब्रिंग अप करना, राइज करना, नरिश करना, मतलब कोई और कर रहा है, केयर करके कर रहा है। यहाँ पे देखेंगे to lead out, draw out, bring from, मतलब अंदर है तभी तो बाहर निकाल रहे हैं, ठीक है। और ये भी है भाई टीचिंग या ट्रेनिंग को एडुकेटम कहेंगे, सिंपल सी बात है, क्लियर। चलिए ऐसी ऐसी चीजें आपने पढ़ी होंगी कभी भाई, ठीक है, देख लेते हैं आगे चले भाई फटाफट से। चलिए इजी क्वेश्चन फटाफट से आंसर दे दो जल्दी से। वेरी गुड, शाबाश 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 शाबाश, answer very good very good, हमेशा के लिए याद हो गया आपके कारण। चलिए जी वेरी गुड भाई, मेरे कारण नहीं आपके कारण। अगेन यही तो फिलोसफी है। अरे सारा ज्ञान आपके अंदर है और जो आपके अंदर ज्ञान नहीं है वो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको सिखा सके। इस बात को याद रखना हमेशा, ठीक है। जैसे मैं कह रहा था ना कि भाई आम के पेड़ पर कोई सेब लगा के नहीं दिखा सकता, सेम जिस चीज़ का आपको नहीं पता है उसको आपको कोई बता नहीं सकता, सिखा नहीं सकता। सिंपल सी बात है, पता होता है हमें, जस्ट उसका उस एंगल से हम देखते नहीं है, पता तो हमें होता ही चीज़ों का। आंसर क्या होगा सभी को पता है भाई, डी ही होने वाला है, है ना। जेंडर डिफरेंस कहेंगे इसको। आप पुरुषों और महिलाओं के बीच सामाजिक अंतर को क्या कहते हैं? सामाजिक अंतर को हम कहते हैं भैया जेंडर डिफरेंस, ठीक है जी। बायोलॉजिकल अंतर होता तो बायोलॉजिकल डिफरेंस बात आ जाती है, ठीक है जी, डी ही होगा।
ठीक है सर, बी होगा इसका, बी नहीं होगा भैया। ठीक है जी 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 जी, सभी को एग्जाम के लिए all the very best RiseSmart Hindi team की तरफ से। जी हाँ, मेरी तरफ से भी। ठीक है, चलिए जी, बहुत बढ़िया एग्जाम करना जी। दिमाग में बैठ जाता है, मैंने यही तो कहा ना, मुझे बस यही लगता है कि मैं चीज़ों को समझा सकता हूँ, है ना, यही आता है बस मुझे, और कुछ नहीं आता है। ठीक है, तो भाई आ, सामाजिक अंतर को तो यही कहेंगे, बी नहीं होगा इसका भाई, कल्चरल डिफरेंस नहीं होगा, ये होगा। अच्छा, आप पिछले वाले का बी कह रहे थे तो एक बार बता देना भाई, पीछे वाला पे चले जाएंगे हम, कोई बात नहीं। आ, जी बिल्कुल बिल्कुल, क्वेश्चन जरूर शेयर करने हैं। लाल पीले क्या सर? लाल पीले मतलब ये कि जो ये दिखाते हैं ना, मतलब थम्स अप वगैरह करते हैं, उसको मैं कहता हूँ कि मतलब वो समझ में आने का एक सिंबल है कि भाई आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं, है ना। आपने भी देखा होगा जब मैंने कहा कि लाल पीले दिखाओ, देखो ये आया लाल, ठीक है, <laughs> मतलब पिंक कलर का, ठीक है, इसलिए मैं बोल देता हूँ और कुछ नहीं है। ठीक है कमलजीत कौर जी, ठीक है सर, क्लास करते हुए एंग्जाइटी कम हुई? हाँ हाँ बिल्कुल, एंग्जाइटी होनी भी नहीं चाहिए, कूल रहो, ठीक है, मस्त रहो। यहाँ पे आ जाओ फटाफट से, जल्दी से आंसर। हाँ देखा, पता चला लाल पीले क्या है? हाँ देखो पीले भी आ गए, ये दिस इज लाल पीला। अब बता दो आंसर क्या होगा। और ये इसका सिंबल है कि आपको चीज़ें समझ में आ रही है, और इसको देख के मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि हाँ मैं कामयाब रहा समझाने में। अब इसका आंसर बता दो भाई। शाबाश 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 शाबाश, answer. Anju Nayak, Kirti Singh, Suman Sirohi, Preeti Kaushik, very good very good very good, Pooja Arya, शाबाश शाबाश। आंसर दो भाई, बड़ा क्वेश्चन है, कोई बात नहीं। स्वागत कुमार, अरे वाह, बड़ा अच्छा नाम है भाई। चलिए दिव्या निकता जी, अगर आपको ऐसा लगता है तो thank you so much. Sharda Solanki, Renu Yadav, Kashish Kanak and Nishi Kumari and Deepika and Kamalika Mukherjee. आ, अच्छा समझ आ गया तो जी, वेरी गुड भाई, ठीक है। एंड प्रीति कौशिक भाई, आंसर तो लगभग लगभग आ ही गए हैं, अब देख लेते हैं क्या है भाई। ठीक है, बी नहीं सी होगा, प्रीति कौशिक जी कह रहे हैं बी नहीं सी होगा, जबकि आप जो है वो थोड़ा सा गलत ट्रैक पे चले गए हैं, सी नहीं बी होगा। ठीक है, देख लेते हैं, अब मैं आपको अपोजिट कर रहा हूँ, सी नहीं बी होगा। ठीक है, क्यों होगा देख लेते हैं। ठीक है, प्लेवे स्तर स्कूल में समाजीकरण की विधि क्या है? ठीक है, समाजीकरण की क्या विधि है देख लेते हैं। ए भी बोला किसी ने, हाँ ए भी बोला, बी भी बोला, सी भी बोला, डी भी बोला, देख लेते हैं। ठीक है, शिक्षक साथियों के समूह, देख लेते हैं। Teacher provide the opportunities to improve socialization by conducting conducting an activities such as mutual understanding with the peer group. ठीक है जी, अब इसमें गेम की कहीं पे बात आई नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है प्ले की कोई बात आई नहीं है, फिर भी देख लेते हैं, इसमें कोई प्ले की बात आई नहीं है पहले वाले में।
कि भाई क्या एक्टिविटी करवा रहा है, प्रोजेक्ट करवा रहा है, कोई सेमिनार करवा रहा है, कोई मतलब ट्रिप पे लेके जा रहा है, क्या करवा रहा है, गेम करवा रहा है, नहीं करवा रहा है, ठीक है, देख लेते हैं। बी को फिलहाल छोड़ देते हैं। Teacher makes the children learn good habits, civil responsibility and how to mingle with society. Again यहाँ पे प्ले की कोई बात आ नहीं रही है, जिन्होंने भी सी कहा प्लीज समझते हैं। Children learn the skills which they can use in future to actively participate in co-curricular activities. Co-curricular activities में तो नाचना गाना भी हो सकता है, है ना, आप समझ रहे हो। तो अगेन यहां पर प्ले की बात नहीं आ रही है। अब बी को देखते हैं कि कैसे सही हो सकता है, जो आपको गलत भी लगा है ना, बी नहीं सी किस कारण से कहा वो देख लेते हैं। देर आर या इज सो स्ट्रिक्ट रूल्स. देखो भाई जो प्ले होगा, जो गेम होगा, उसके रूल्स तो होंगे ना, उसके रूल्स तो होंगे, ठीक है। टू लर्न है ना, मतलब कुछ रूल्स होंगे, स्ट्रिक्ट रूल्स होंगे, but education is learned by the way of playing. Rules होते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं अपना एक गेम बता रहा हूँ भाई, ठीक है, जो हमने बचपन में खेला, ठीक है। होता क्या कि भाई मान लिया दो टीम बना दी, टीम ए टीम बी, ठीक है, और भाई एक क्लासरूम ये है, ठीक है। अब होता क्या है कि भाई टीम ए के जो बच्चे हैं वो क्लासरूम में जाएंगे, ठीक है, और वो दीवारों पर अलग अलग जगह पे लाइनें खींच के आएंगे। मान के चलो एक यहाँ पे लगा दी, ठीक है, कुछ एक लाइनें खींच देंगे, ठीक है। अब जो टीम बी के बच्चे जो जाएंगे बाद में, वो लाइनें खींच के आगे, अब वो जाके अंदर गिन के बताएंगे कि भाई कितनी लाइनें हैं, एक दो तीन जो भी है, ठीक है। तो ये क्या है, एक गेम है, लेकिन इसके रूल्स हैं कि भाई जिस टाइम पे स्ट्रिक्ट रूल्स हैं, और ये जिस टाइम पे ये अंदर गए हुए हैं ना, ये कोई ताक झांक नहीं करने वाला है, ठीक है, और जो सही सही बता देगा वही जीतेगा। भाई रूल्स तो बनाने पड़ेंगे ना, स्ट्रिक्ट रूल्स, गेम्स के तो रूल होते ही है, लेकिन हाँ खेल खेल में हम सीख जरूर जाते हैं। अब इसमें देखो जिसको गिनती आती भी नहीं वो भी सीख रहा है, हम ढूंढना सीख रहे हैं, अच्छा कहाँ पे लगाई है लाइन भाई, कहाँ पे खींची होगी लाइन, है ना। आमतौर पे वो जो होते हैं ना टाट जो होती थी उसके नीचे लगा के चले जाते थे, ठीक है, उसको उठा उठा के देखते रहते थे, इसी बहाने सफाई भी हो जाती थी, ठीक है, समझ रहे हो बात को, ठीक है। हाँ हमने भी खेला, सही बात है। <laughs> तो मतलब कहने का ये है, आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा भैया, क्योंकि एक गेम जो होता है ना उसके रूल्स जरूर होते हैं, स्ट्रिक्ट रूल्स होते हैं, लेकिन उन रूल्स में ही वो खेलना मतलब सीख जाते हैं, ठीक है। आंसर क्या होगा, ये बात सही है, हाँ बी सही है, स्ट्रिक्ट पकड़े हैं, ऑप्शन पूरा नहीं पड़े, हाँ स्ट्रिक्ट रूल्स तो स्ट्रिक्ट होंगे ही भाई। चलो मुझे पता था यहाँ पे गड़बड़ होने वाली है, स्ट्रिक्ट ही गड़बड़ करने वाला है। चलिए दिव्या निकिता जी आपने भी खेला है, अच्छी बात है, ठीक है।
शाबाश, आंसर बताओ इसका क्या दिखाता है। Very good very good very good very good very good. Preeti Kaushik, Deepika, Sagar Rohila, Nishi Kumari, Anju Nayak, very good भाई। एंड सुमन सिरोही, स्वागत कुमार एंड दिव्या निकिता एंड शारदा सोलंकी, ज्योति पांचाल। भाई मैक्सिमम का जो आंसर है बिल्कुल सही जा रहा है भाई। इसको जेंडर डाइवर्सिटी कहते हैं। यूनिटी डाइवर्सिटी तो कहेंगे नहीं, you diversity of education भी नहीं कहेंगे, डाइवर्सिटी इन कल्चर भी नहीं कहेंगे। The equitable ratio of man and women की बात चल रही है, मैन एंड वीमेन की बात चल रही है तो जेंडर डाइवर्सिटी की बात होगी, बात ही खत्म होगी। ठीक है, आंसर जो है डी ही होना है और क्या होना है। ठीक है, इसका बता दो जल्दी से। शाबाश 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 शाबाश। Answer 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 answer. Suman Sirohi, Preeti Kaushik, Deepika, very good भाई। सागर रोहिला, शाबाश शाबाश शाबाश। प्रीति कौशिक, शारदा सोलंकी, कीर्ति सिंह। और मुझे याद आ रहा है ये प्रश्न है ना मेरे से पूछा था, शायद कमलिका मुखर्जी ने पूछा था, जो Whatsapp ग्रुप बना हुआ है उसके ऊपर। ठीक है, अब तो आपको आ ही गया होगा, अब तो आपको पक्का पता होगा इसको क्या बोलते हैं, लोकोमोटर बोलते हैं। ठीक है, वोक एंड टॉक की बात चल रही है भैया, बात करना वैसे हो गए। ठीक है, वोक एंड टॉक की बात चल रही है, मतलब चलने फिरने में प्रॉब्लम आ रही है तो भाई लोकोमोटर ही होता है चलना। ठीक है, कमलिका जी आपने ही पूछा था ना, एक बार बता देना, फिर और स्टूडेंट्स ने भी बता दिया था कि भाई लोकोमोटर बोलते हैं उसको। ठीक है, हाँ लोकोमोटर का मीनिंग पूछा था किसी ने, और ये जो किसी है उन्हीं का नाम क्या है, कमलिका मुखर्जी है, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। ठीक है, एक बार कंफर्म भी कर देना। ठीक है, तो भाई लोकोमोटर दिव्यांगता यहाँ पर होगा। वोक एंड टॉक का मतलब यहाँ पे चलना फिरना है। ठीक है, आगे चल पड़ते हैं, इजी क्वेश्चन है, शाबाश, जल्दी से आंसर देंगे। कमलिका जी आप एक बार कंफर्म कर दो। हाँ आपने ही पूछा था, चलो जी थैंक यू। देखो मुझे याद रहता है काफ़ी चीज़ें, वैसे मेरी याददाश्त बड़ी वीक है पर कई बार चीज़ें याद रह जाती हैं। अरे वाह, ये तो सबको पता है, हरियाणवी खागड़। अरे वाह, खागड़ बोलने का एक अलग ही मजा, खागड़ नहीं खागड़, हरियाणवी खागड़। ठीक, चलो भाई आंसर क्या होगा, इंडियन पिनल कोड ही होगा भाई, आईपीसी है ना, ऐसे ही बोलते हैं ना। आगे बता दो इसका आंसर, आईपीसी की धारा ग्यारह, आंसर बता दो। हाँ आईपीसी की धारा के तहत ऐसा कुछ कहा जाता है। नाम बड़ा खतरनाक रखा भाई, हरियाणवी खागड़। जल्दी से बता दो। आप में से वैसे कौन कौन है जिनको खागड़ का मतलब पता है, एक बार वो भी बताना आंसर बताने के बाद। ठीक है, करिकुलम, अरे इजी क्वेश्चन है, किस किस को पता है भाई एक बार बता देना। इजी तो ये तो है ही, बी है आंसर इसका, सभी को पता है, ठीक है जी, ऑप्शन नंबर बी राइट है, ठीक है। शिक्षक का क्या लेना देना है व्यावसायिक का, हाँ बाकी सारी चीज़ें सही है। अच्छा नहीं पता, ठीक है, छात्रों के सीखने का अनुभव है, ये तो बात सही है। देखो देखो पाठ्यचर्या जो है, अरे वाह देखो बता भी दिया है ना, बुल, ठीक है। यह शिक्षक के व्यावसायिक विकास को संदर्भित करता है। शिक्षक के व्यावसायिक विकास का कोई लेना देना नहीं भाई करिकुलम से, ये केवल और केवल छात्रों तक सीमित है, ठीक है। बुल होता है, सही बात है। यह अध्ययन के एक कार्यक्रम की सामग्री को संदर्भित करता है, यह अध्ययन के एक कार्यक्रम की संरचना है, ठीक है। हाँ मतलब ये बच्चे के लिए है भाई, ये टीचर के लिए नहीं है। बाकी तीनों सही है, ये गलत है, सभी को पता है इस बात का। कमलजीत कौर जी ए नहीं होगा, बी होगा, क्योंकि ये टीचर से इसका कोई लेना देना नहीं है, व्यावसायिक विकास को नहीं करेगा, ये केवल बच्चों से है। और जब हमने करिकुलम करवाया था तो हमने ये भी बताया था कि भाई इसके अंदर जो है ना टोटल जो भी पूरे साल में जो भी चीज़ें होती हैं उस इंक्लूडिंग को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी, वो भी सारी ले लिया जाता है, ठीक है जी। अरे भाई मुकेश सिंह जी, आप जो भी प्रश्न पूछ रहे हैं ना उस पर पूछ लिया करें, क्या बोलते हैं आ, अलग जो प्रश्न पूछ रहे हैं फिलहाल यहीं पर रहेंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा ना, ठीक है। इसका बता दो जल्दी से, जो अपना Whatsapp ग्रुप ना वहाँ पे पूछ लिया करो, जितने मर्जी पूछ लिया करो, कोई टेंशन नहीं है। डिस्प्रेक्सिया भी, अब वो क्वेश्चन चला गया है, आप थोड़ा लेट पूछ रहे हो, ठीक है। आंसर क्या आ रहा है? ए ए ए ए अच्छा गणित, अरे भाई किसके ऊपर खड़ा हूँ मैं भी, ठीक है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सही यहाँ पे, ठीक है। चलो जी इसका आंसर दे दो जल्दी से। हाँ बिल्कुल भाई, उसका सभी का आंसर डिस्कैलकुलिया था, सही था। इसका आंसर बता दो जल्दी से, क्या होगा भाई, क्या कहा जाता है वरीयता को? वेरी गुड, शाबाश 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 शाबाश। सुमन सिरोही, सागर रोहिला, कीर्ति सिंह, प्रीति कौशिक, निशी कुमारी, कमलजीत कौर एंड वर्तिका सिंह एंड मंजू नायक एंड शाबाश शाबाश। अरे वाह, सबका आंसर सही आ रहा है। हरिंदर मलिक और भाई थोड़ा सा दोबारा देखना चाहिए, मोना जी आपको भी, ठीक है। आंसर जो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी ही है, ठीक है। पूर्वाग्रह कहा जाता है इसको। हाँ एक सेकेंड में, हाँ ठीक है। जेंडर बायस कहा जाता है। बायस का मतलब ही क्या होता है, यहाँ पर पूर्वाग्रह की जगह पे क्या होना चाहिए था, भेदभाव होना चाहिए था, तब ये ज़्यादा सही होता। बाकी इंग्लिश में बिल्कुल सही लिखा है। और ये मैं फिर से बता रहा हूँ कि एग्जैक्टली एग्जाम का उठाया हुआ है, और यदि दोनों में डिफरेंस पाया जाता तो इंग्लिश वाला ही सही माना जाता है, ठीक है। देखो अब मैं एक बात बता रहा हूँ भाई, जो लिंग रूढ़िबद्धता है ना, जिन्होंने भी बी कहा है, लिंग रूढ़िबद्धता का मतलब है जो पुराने समय से चला आ रहा है, रूढ़िबद्धता, ठीक है जी, स्टीरियोटाइप जो पुराने समय से जो चला आ रहा है वो होता है रूढ़िबद्धता। और बायसनेस का मतलब होता है पक्षपात करना, पक्षपात भी हो सकता था, भेदभाव करना जो होता है वो कहलाता है क्या, बायसनेस। और एग्जैक्टली यहां पर क्या दिया गया है, एक लिंग के प्रति दूसरे लिंग के प्रति, मतलब जो भी है वरीयता को, वरीयता देना मतलब ज़्यादा उसको इंपॉर्टेंस देना, क्या दे रखा है भाई, प्रीफरेंस देना। ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे भाई, बायसनेस कहेंगे, स्टीरियोटाइप नहीं कहेंगे। ठीक है, प्रिजुडाइस होता तो पूर्वाग्रह होता, बिल्कुल सही बात है जी, ये बात सही है। ठीक है, स्टीरियोटाइप होता है सर पूर्वाग्रह तो आ, हाँ पूर्वाग्रह जो है वो यहाँ पर आ सकता था, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, हिंदी में जो है वो गड़बड़ कर रखी थी, यहाँ पर भेदभाव या पक्षपात हो जाना चाहिए था। ठीक है, रूढ़िबद्धता या पूर्वाग्रह जो है वो स्टीरियोटाइप को बोलते हैं। जिन्होंने हिंदी में देख के और ये कहा है वो भी ठीक है भाई, लेकिन रूढ़िबद्धता तो फिर भी नहीं आना था, प्लीज़ इस चीज़ को समझना। जेंडर बायसनेस कहते हैं जब हम बायसनेस करते हैं, मतलब भेदभाव करते हैं। ठीक है, चलो ये आगे देख लेते हैं। शाबाश, इजी क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दे दो अब इसका। तो क्या कह रहे हो सिमरन सिरोही? नहीं सर, क्या नहीं कह रहे हो बता दो एक बार। कुछ तो मैं सच सच बता दूं, ये जो हिंदी के जो ये शब्द है ना, ये अटकाते ही है, इंग्लिश वाले सही रहते हैं। ठीक है, स्टीरियोटाइप की हिंदी सही थी, बिल्कुल रूढ़िबद्धता थी, सही ही थी, उसको पूर्वाग्रह भी कह देते हैं, मैं ये कह रहा हूं। लेकिन बायस की हिंदी जो थी वो पक्षपात या भेदभाव होती है, मैं जस्ट ये कह रहा हूं। ठीक है, नहीं पूर्वाग्रह भेदभाव नहीं होता है। भेदभाव का मतलब ये है कि भाई दूध का गिलास जो है वो एक को दे दिया और दूसरे को नहीं दिया, वो भेदभाव है। ठीक है, वो भेदभाव है। पूर्वाग्रह ये होता है कि नहीं भाई लड़कियां जो हैं वो ये काम करती हैं और लड़के जो हैं वो यही काम करते हैं, वो पूर्वाग्रह है, वो स्टीरियोटाइप है। लड़कियां जो है वो ऐसे कपड़े पहनती हैं, लड़के जो है वो ऐसे कपड़े पहनते हैं, वो पूर्वाग्रह है, वो स्टीरियोटाइप है। समझ रहे हो मेरी बात को? लेकिन भेदभाव का मतलब ये है कि भाई आप लड़के को तो कॉलेज जाने देंगे लेकिन लड़की को नहीं जाने देंगे, वो भेदभाव हो गया। समझ रहे हो, डिफरेंस है भाई। ठीक है, तो पत्राचार के माध्यम क्या बताना इसमें, डी आंसर है, सभी को पता है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है भाई, जो पत्राचार के द्वारा जो होता है, जो कोरस्पॉन्डेंस के द्वारा होता है, उसको नॉन फॉर्मल कहते हैं। ठीक है, फॉर्मल वो होती है जो रेगुलर स्कूल में या कॉलेज में होती है। ठीक है जी, जो रेगुलर होती है। इनफॉर्मल वो होती है जो स्कूल कॉलेज में भी होती है, घर पे भी होती है, मतलब जहाँ पे कोई फॉर्मेलिटी नहीं होती है, हम किसी से भी राह चलते से भी कुछ भी सीख लेते हैं, वो भी क्या होगा, इनफॉर्मल होगा। लेकिन नॉन फॉर्मल क्या होगा, इन दोनों का मिश्रण होता है भाई। ठीक है, मतलब इसके अंदर औपचारिकताएं होती भी हैं और नहीं भी होती हैं। जैसे कि भाई साल के बाद में आपको डिग्री मिलेगी या नहीं मिलेगी, है ना, एक साल का कोर्स होगा, इतने आपको सब्जेक्ट करने हैं, पेपर आएगा, लेकिन वो मतलब वो नहीं होती, बाउंडेशंस नहीं होती कि आपको क्लास में आना ज़रूरी है, ठीक है। तो आंसर आपको पता ही है, option number D is right, ठीक है। चलिए चलिए जी, हाँ ये बात सही है, कमलिका मुखर्जी को तो पता है भाई, जो कोलबर्ग ने जो 72 बॉयज़ लिए थे ना, वो बॉयज़ ही क्यों लिए, ये बायसनेस हो गई थी, है ना, ये रूढ़िबद्धता हो गई थी। इसी चीज़ के पीछे तो फिर जो वो थी कौन, कैरल गिलिगन, उन्होंने कहना शुरू किया कि भाई अच्छा बारात में गए, अकेले लड़के लड़कों को ले गए, हमें लेके ही नहीं गए, हमसे पूछा ही नहीं मोरलिटी क्या होती है, क्या करेगा कौन, कौन, नाम बताना, किसकी कहानी सुनाते हैं वो, नाम बताना एक बार जल्दी से, ठीक है। पूछा ही नहीं, ये भेदभाव था, ठीक है। हाँ, एन आई ओ एस, इग्नू, ये सारे वो क्या हैं, पत्राचार वाले, ठीक है। तो मतलब गैर वो। आइडिया का पूर्ण रूप क्या है, जल्दी से बता दो। हाइंस, वेरी गुड भाई, हाइंस डिलेमा, शाबाश, है ना। लड़कियों से पूछा ही नहीं कि भाई हाइंस क्या करेगा ऐसे में, अगले की जो पत्नी बीमार है दवाई लेके आ रहा है, है ना, पूछा ही नहीं, ये तो गलत बात है ना, ठीक है। आंसर दे दो अब इसका जल्दी से, ठीक है। क्या है भाई, इंडिविजुअल्स विद डिसेबिलिटीज एजुकेशन, अरे भाई आपको तो पता है, डी आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। IDEA, individuals with disabilities education act, IDEA, ये, ये वाला आइडिया वो वाला आइडिया नहीं है, डी आंसर बिल्कुल सही है। इसके बारे में थोड़ा सा और मैं लेके आया हूँ भाई, कब आया, क्यों आया, पहले नाम क्या था, देख लेना। It was originally known as, पहले इसको क्या बोलते थे, education of handicapped children act. पहले इस एक्ट का नाम क्या था, education of handicapped children act. कब पास हुआ था, 1975 में हुआ था, लेकिन 1990 में क्या हुआ, अमेंडमेंट किया गया और इसका नाम बदल दिया गया, क्या कर दिया गया, आइडिया। आइडिया मतलब ये आइडिया है ना, हाइंस केचप, केचप नहीं है वो, ठीक है, वो बेचारा परेशान हो रहा था, ठीक है। चलो जल्दी से आंसर बता दो इसका जल्दी से, शाबाश। हाँ केचप भी आता है हाइंस का, शाबाश शाबाश शाबाश। जल्दी से आंसर क्या होने वाला है भाई, फटाफट से बताएंगे। और जब क्लास एंड करनी हो बता देना, कभी कह दो कि भाई सर तो एंड करेंगे नहीं हम, चलो एक काम करते हैं थ्रेशोल्ड लिमिट को ख़त्म ही कर देते हैं, ठीक है। कभी परेशान हो जाओ, थक जाओ, फिर कहो कि अरे ये क्या हो रहा है भाई, ठीक है। हमें 2 घंटे होने वाले हैं, आपको पता चल रहा है टाइम का, मैंने तो टाइम देखा तब पता चला अरे ये तो टाइम होने ही वाला है, ठीक है। अप्रोक्सीमेटली 2 आवर्स है ना, डज मैटर, टाइम का पता नहीं चलता, साइंस कहते हैं इसको। आ, वैज्ञानिक ज्ञान के व्यवस्थित अनुप्रयोग को क्या कहा जाता है? अरे आंसर क्या होगा, बी, साइंस कहा जाता है। थ्रेशोल्ड पर ही करना है। <laughs> चलो जी अच्छी बात है, ठीक है। Systematic application of scientific knowledge to the practical task is, अरे भाई समझो, साइंटिफिक नॉलेज को सिस्टमेटिक अप्लाई करते हैं, कैसे करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम टेक्नोलॉजी, नहीं बोलते चलिए जी, अनलिमिटेड थ्रेशोल्ड है हम लोगों का, टेक्नोलॉजी कहेंगे ना, आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अभी देखिए हम एक टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ दिल्ली में और आप जो हैं भाई अलग अलग जगह से हैं, ठीक है, तो ये टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं भाई, जो साइंटिफिक नॉलेज का है उसका हम सिस्टमेटिकली अप्लाई कर रहे हैं, प्रैक्टिकल टास्क में कर रहे हैं, तो ये टेक्नोलॉजी ही तो है, ये साइंस थोड़ी है, है ना। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा भैया। चलिए बताइए जल्दी से, जानने आह, मैं क्यों पढ़ रहा हूं, आप ही पढ़ के बताओ। शाबाश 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 शाबाश, आंसर क्या होने वाला है? चलो जी अच्छी बात है भाई, कशिश कनक जी ऐसा है तो वेरी गुड, शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर, अरे वाह, very good very good very good very good. Mona and भाई ज्योति पांडे, पूजा आर्य, दीपिका, सुमन सिरोही, हरियाणवी खाकड़ एंड <laughs> ऋषि कुमारी, अंजू नायक। आपका नाम लेने में मज़ा आ जाता है भाई, सच्ची में एक मतलब रस्सा आ जाता है, है ना। And Kirti Singh and Sagar Rohila, Megha Gupta and Preeti Kaushik, Kamalika Mukherjee, Parul Malik, सभी का आंसर जो है, मैक्सिमम का जो आंसर है वो बिल्कुल सही है, option number A is right. अंतर्ज्ञान कहा जाता है इसको, इंट्यूशन कहा जाता है, ठीक है जी, पढ़ना नहीं कहते इसको, ठीक है। किसी का आंसर आया था, देख लेते, रीडिंग नहीं है वो, ठीक है। किसी को जानने का सबसे व्यक्तिगत तरीका हो सकता है, सबसे व्यक्तिगत तरीका, सबसे व्यक्तिगत तरीका मतलब मेरा जो मेरे अंदर है, मुझे ऐसा इंट्यूशन हो रहा है कि ये आदमी ऐसा है, जब मैं इस आदमी से मिला तो उसने कुछ ऐसा कहा जिससे मुझे ये लगा कि ये ऐसा, सबसे व्यक्तिगत है ना, मोस्ट पर्सनल वे क्या हो सकता है। इंट्यूशन मतलब अपने अंदर ही होता है जो अंतर्ज्ञान, अंतर्ज्ञान ऐसा कुछ है क्या, जो भी है नीचे लगा हुआ है, नहीं ये गलत लिखा हुआ भाई, अंतर्ज्ञान होगा ये, ठीक है, ऐसे लिखा जाएगा जैसे मैं लिख रहा हूँ, जय आधा जय यान, यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है, अंतर्ज्ञान कहा जाएगा इसको, ठीक है, ऐसा कुछ। तो कहोगे तो मैं सही लिख के दिखा सकता हूँ, कोई इशू नहीं है, मुझे पता है ये नीचे जो रे लगा हुआ गलत आ गया है, ठीक है, हाँ, तो ऐसा कुछ है। इंट्यूशन बिना पूछे खुद बता देता, नहीं, इंट्यूशन का मतलब ये है कि मुझे इंट्यूशन हो जाता है कि भाई आपको ये चीज़ समझ में आ रही है या नहीं आई है, आप समझ रहे हो, ठीक है। या इंट्यूशन हो जाता है कि भाई कई बार मुझे क्या सभी को हो जाता है कि सामने वाला जो है वो मेरे बारे में क्या सोच रहा है। आपको होता है नहीं होता इंट्यूशन? मेरे हिसाब से लड़कियों का इंट्यूशन, अब फिर आप कहोगे कि जेंडर बायसनेस कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ऐसा पाया जाता है कि जो मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है लाइफ का, ठीक है, जो लड़कियां जो होती हैं उनकी सिक्स सेंस जो वो कंपेरेटिवली ज़्यादा काम करती हैं सामने वाले की सोच के बारे में, ठीक है। हाँ, बिना पूछे खुद बता देता, हाँ वही खुद होता है, अंतर्बोध, बिल्कुल सही बात, सिक्स सेंस होती है। हाँ नहीं पहले ही पता लगाना नहीं अगला सामने वाला क्या है, है ना, ठीक है। चलिए, होती है नहीं होती एक बार बता देना, आगे बता दो जल्दी से। सार्वभौम, मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, जल्दी से बता दो भाई। मेरे साथ ये समस्या आई थी, आप कौन से स्टेट से हो गुरुजी? कौन सी स्टेट तो हूँ भाई, क्या बताऊँ। Really really feeling better after class, अरे बेटर फील करना मजे से, ठीक है। चलिए भाई, ए ए ए ए ए ए ए ए ए, बिल्कुल सही बात है ये तो भाई, ठीक है ना। Universal access and enrolment is the important objective of 1986, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। ए आंसर भाई सभी ने दिया, सभी का आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। एनपीई 1986 ने ऐसा कुछ कहा, ठीक है। चलो जल्दी से बता दो, सीसीटीवी क्या होता है? अरे मैं क्यों पूछ रहा हूँ, जल्दी बताओ भाई। मारे हरियाणा है। डी ऑप्शन क्या है? अरे यहां पे आओ तो इनकी सबकी मैं दे दूंगा भाई, जो है एब्रीविएशन उसमें नहीं है क्या ये? डी डी ए, अच्छा डी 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 कह रहे हैं भाई, हाँ सीसीटीवी क्लोज सर्किट टेलीविजन, यही तो होता है, ऑप्शन नंबर डी एकदम सही, ठीक है। हाँ लास्ट का डी जो है ना वो जी ई एल वाला, ठीक है। मैंने आपको बताया ना कि भाई मुझे काफ़ी चीज़ें जो है ना याद नहीं रहती हैं, ठीक है। मैं आपको इसका आंसर जरूर देने वाला हूँ, ठीक है। N P E G E L, ये जी ई एल क्या है वो एक बार देखना पड़ेगा, बता दूंगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मेरी जिम्मेदारी, बता दूंगा, कोई बात नहीं, डन। इतनी सारी एब्रीविएशन हो जाती है, वो चौंसठ याद करोगे तभी आपको पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली। और भाई देखो मेरा सीधा सा एक वो रहता है, सिद्धांत रहता है, मैं गलत नहीं बताना चाहता, बिल्कुल भी नहीं बताना चाहता, इससे बढ़िया है वो आपने सुना भी होगा ना, पढ़ा भी होगा, सोचते भी होगे कि हाँ गलत बताने से बढ़िया है ना बताना, ये कह देना कि हाँ कल बताएंगे, कह देना नहीं कल बता भी देना, ठीक है। तो वही क्लोज सर्किट टेलीविजन तो आपके पास मैं भेज दूंगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। विशिष्ट उद्देश्य किस प्रकार शिक्षक की सहायता करते हैं, जल्दी से बता दो भाई। How do specific objectives help the teacher? आपने भी शायद पहली बार ही देखा होगा ना ये, है ना। चलो अच्छा, लास्ट का डी आंसर होगा, कोई बात नहीं, डी नहीं था उसका आंसर, एनपी 1986 था, बिल्कुल सही।
सीसीटीवी में क्लास का क्या काम? अरे अरे सीसीटीवी की फुल फॉर्म पूछ रहे हैं, क्लास की तो बात ही नहीं चल रही। और वैसे भी सच बताऊं तो ये जो क्लासरूम है इसमें सीसीटीवी लगे हुए हैं दो, ये देखो एक ये रहा, एक ही है भाई, एक दूसरे में लगा हुआ है, ठीक है। तो आंसर क्या है भैया? सी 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 क्या है भाई? विशेष उद्देश्य किस प्रकार शिक्षक की सहायता करते हैं गतिविधियों में भी। हाँ अरे भाई वेरी गुड भाई। आ, यूट्यूब में नहीं आ रही थी, बिल्कुल आ रही होगी भाई, रोज़ आती है, रोज़ तो नहीं खैर जिस दिन भी मतलब वर्किंग डे होता है ज़रूर आती है, ठीक है। आंसर जो है वो सी बिल्कुल सही है। They help in the selection of the subject matter and also teaching learning activities, बिल्कुल करते हैं भाई। सिलेक्शन के आप सब्जेक्ट मैटर कौन सा लेके चलेंगे उसमें भी भाई ऑब्जेक्टिव, आपका एक ऑब्जेक्टिव होता है कि भाई आपको बच्चों को क्या सिखाना है, क्या बनाना है, आपका जो उसके हिसाब से आप सब्जेक्ट मैटर को सेलेक्ट करेंगे और फिर जो टीचिंग लर्निंग एक्टिविटीज़ हैं वो भी हेल्पफुल होंगी, ठीक है जी। अभी आप यूट्यूब पे ही तो देख रहे हैं राहुल राज जी, ठीक है। इंट्यूशन इंसान का सीसीटीवी, चलो जल्दी से बता दो भाई आंसर क्या होगा। अद्वितीय क्यों है? शाबाश आंसर, शाबाश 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 शाबाश। अच्छा क्लास का कोई काम नहीं, ठीक है। अच्छा आप पिछले वाले का वो बता रहे हैं कि भाई क्लास का क्या लेना देना सीसीटीवी से, अच्छा ऐसा कुछ कहना चाह रहे हैं आप, ठीक है। D D B A D C C D क्या कहना चाह रहे हो, कहना क्या चाहते हो? राहुल राज जी बी कह रहे हैं एंड रेणु यादव सी कह रहे हैं, वर्तिका सिंह डी कह रहे हैं, ए बी सी डी सारे आ गए भाई। Swagat Kumar D and Divya Nikita C, ठीक है। अब एक बात को समझ लेना भाई, थोड़ा सा है ना बीच बीच में समझते रहेंगे, सही है भाई। जो हमारे हैं क्या नोम चोम्स्की जो है, शायद मैं स्पेलिंग गलत लिख रहा हूँ, ठीक है देख लेना भाई। अब एक बार दिमाग अटक जाता है तो अटक ही जाता है, ठीक है। नोम चोम्स्की है तो भाई नाम की स्पेलिंग गड़बड़ होगी, ये अभी कर देता हूँ सही, ठीक है, ये ठीक है जी। जो नोम चोम्स्की है ना वो ये कहते हैं कि भाई हमारे दिमाग में क्या होता है, एलएडी होता है, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होता है, आपको सभी को पता है इस बात का, इसमें क्या नई बात है, ठीक है। लेकिन ये जो एलएडी होता है ना, इसकी जो मैं कहूँगा जो इसकी जो एफिशिएंसी है, इसकी जो एफिशिएंसी है वो उम्र के साथ साथ, एज के साथ साथ कम होती चली जाती है, घटती चली जाती है। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ेगी वैसे वैसे एलईडी की जो एफिशिएंसी है वो कम होती चली जाएगी, ठीक है। यही कारण है, यही कारण है कि यदि आप और आपके साथ एक छोटा बच्चा, एक साल का बच्चा, छः महीने का बच्चा, यदि जाके किसी ऐसी कंट्री में रहना शुरू कर दे, सपोज जापान है, रशिया है, अफ्रीका में चले जाओ, ठीक है, किसी ऐसी कंट्री में जाके रहना शुरू कर दो जहाँ पर, जहाँ की भाषा आपको आती ही नहीं है, वहाँ पर मैं ये बता रहा हूँ कि जब तक वो बच्चा चार साल का होगा ना, जब तक वो बच्चा चार साल का होगा तब तक वो लैंग्वेज के मामले में, उस जगह की पर्टिकुलर लैंग्वेज के मामले में आपसे कई कदम आगे होगा, आपसे कई गुना बढ़िया उसकी लैंग्वेज होगी, एक्सेंट के मामले में, वोकेबलरी के मामले में, ठीक है, चीज़ों को समझने के मामले में, हर चीज़ के मामले में। हाँ, उसको एक्सपोजर देना वहाँ की लैंग्वेज का, कभी वहाँ पे जाके भी हरियाणवी में बात करते रहो, ठीक है, आप मर्जी कर लेना, पर लेकिन बाहर जहाँ आसपास में खेलेगा ना बहुत जल्दी पकड़ेगा, ठीक है। और नौ साल का होते होते तो ये समझ लो कि भाई जब वो स्कूल वकूल में जाने लग गया, ठीक है, तो आप उसके सामने बुद्धू दिखाई देने वाले हैं, पर्टिकुलरली उस लैंग्वेज के बारे में जो उस देश की है, ठीक है। तो ऐसा है भाई, जो एल ए डी है वो शुरुआती वर्षों में बहुत ज़्यादा काम करता है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे एज बढ़ती है तो उसकी एफिशिएंसी कम होती चली जाती है, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर जो बात है, यहाँ पर जो बात है वो ये है कि जब बच्चा छोटा होता है, ठीक है, बचपन में दूसरी भाषा अधिग्रहण अद्वितीय क्यों है? अद्वितीय क्यों है मतलब उसके जैसा हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि भाई बच्चे एक से अधिक भाषा बोल सकते हैं। Yes sir, I can speak and understand Gujarati and understand Haryanvi and Marwari little. चलिए ठीक बात है, लेकिन अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है तो वो सब कुछ कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर भाई क्योंकि उसकी एफिशिएंसी इतनी ज़्यादा है कि आप अगर उसको एक से अधिक भाषाएं भी एक ही समय पर सिखाएंगे ना, वो सारी सीख जाएगा, आप नहीं सीख पाओगे, वो आपसे बेटर है, ठीक है। दैट्स वाई वो दो भाषाओं का भी अधिग्रहण कर सकता है, एक्विजिशन कर सकता है, बच्चा कर सकता है। हमें लर्न करनी पड़ती है, वो एक्विजिशन कर लेता है, समझ रहे हो, ये कहना चाह रहा है। अधिग्रहण पहली भाषा अधिग्रहण के समान है, बिल्कुल भी समान नहीं है, ठीक है। बालक जातक अधिग्रहण के कारण सीखते हैं, ठीक है। Children learn in a native like attainment, ठीक है, मतलब लर्न जो हो गया ना, जहां पे लर्न आ गया, यहां पर जो है ना नेटिव लाइक अटेनमेंट, ये बात चल रही है किसकी, एक्विजिशन की, जहां पर हम चीजों को एक्वायर करते हैं, मतलब अपने आप स्वतः सीखते हैं, जो कि होता है सबकॉन्शियसली, ये सबकॉन्शियसली होता है, ये हमारा कॉन्शियसली होता है, ठीक है, ऐसा कुछ है। उसके बाद second language acquisition is different from first language acquisition, ठीक है, बात तो सही है, लेकिन क्या ये why second language acquisition in childhood is unique, क्या ये बात इसके बारे में कह रहा है? यूनिक इसलिए है क्योंकि भाई बच्चा जो है वो एक से ज़्यादा भाषाएं बोल सकता है, छोटा बच्चा। दिमाग में गाल दिया सर जी, अरे वाह, आपको तो हरियाणवी भी आती है, ठीक है। चलो, सीखने के उद्देश्य की पहचान क्या होनी चाहिए? शाबाश शाबाश, जल्दी से आंसर दीजिए।
I gave B, चलो जी बी दिया था तो बड़ी अच्छी बात है। अब इसको बता दो, अरे मैं फिर प्रश्न पड़ गया, जल्दी से बताओ। शाबाश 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 शाबाश, जल्दी से आंसर। अरे वाह, Suman Sirohi, Anju Nayak, Jyoti Panchal, Kamalika sorry Kamaljeet Kaur and Deepika and अरे भाई सभी का आंसर सी ही है। अरे वाह, वेरी गुड। लर्निंग आउटकम होगा भाई, उद्देश्य, उद्देश्य पूरा हुआ या नहीं हुआ, पहचान क्या होगी, परिणाम से ही तो होगी, परिणाम से ही तो होगी। जैसे मैंने भी बताया एजुकेयर, एजुकेटम, एजुकेसियर, ठीक है। अब आपने सही आंसर दे दिया तो इसका मतलब सही है, परिणाम से ही तो पता चला ना। मेरा उद्देश्य क्या था कि आपको पता चल जाए कि भाई एग्जैक्टली क्या है, ठीक है, जो भी चीज़ें बताते हैं उनके बारे में, ठीक है। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी एकदम सही है यहाँ पर। जल्दी से बता दो भाई, शाबाश, आंसर वेरी गुड। देखते हैं किसका आंसर सही आता है। शाबाश शाबाश, Jyoti Pandey, Renu Yadav, Kamaljeet Kaur, Jyoti Panchal, Deepika, Anju Nayak and Ruchi Purvanshi and Nishi Kumari, शाबाश शाबाश शाबाश, स्वागत कुमार, वर्तिका सिंह एंड सागर रोहिला, शाबाश शाबाश शाबाश, and Divya Nikita and Parul Malik and Rahul Raj and Preeti Kaushik, Megha Gupta ji ने तो पूरा ही लिख दिया है, कशिश कनक एंड शाबाश शाबाश, answer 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 answer, very good, answer सभी का आना चाहिए। कमलिका मुखर्जी, कीर्ति सिंह, शाबाश शाबाश, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, very good very good very good very good, Suman Sirohi. अब आप कहीं मेरे फेस एक्सप्रेशन पढ़ के ये ना समझने लग जाना कि अभी तक गलत आ रहे हैं, ठीक है, गलत नहीं है, बहुत गलत है। इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी है। कितना सिंपल है, इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग होता है ईएलटी, ईएलटी मतलब इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग, सिंपल है, ठीक है। Evaluation of learning and teaching नहीं है, है ना, ये नहीं है। मुझे पता था कि आप यहाँ पे कंफ्यूजन में आओगे कि आपको लगेगा बड़ा भारी भरकम शब्द है तो वही बड़ी भारी भरकम चीज़ें होगी, evaluation of learning and teaching, ऐसा कतई नहीं है। इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग बोलते हैं ईएलटी को। इंग्लिश पेडागोजी नहीं पढ़ी, इंग्लिश पेडागोजी पढ़नी चाहिए थी भाई, उसमें आता है ईएलटी, है ना। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर, याद रह जाएगा ना आगे, अब याद रखना, नहीं पता था तो अब याद कर लेना E L T, English language teaching. और अगर याद रह जाए तो भाई वो फिर से लाल पीले भेज दो, थोड़ा सा जो है बायस्ड हो गए सब। <laughs> चलिए अब आ जाओ यहाँ से जल्दी से, शाबाश शाबाश, ऐसी चीज़ें ज़्यादा याद रहती है जब दिमाग उलझता है और फिर उसको सीखता है, अच्छा ये तो ये था, वो ज़्यादा याद रहती है कंपेरेटिवली। ठीक है जी। सर मैं मुजफ्फरपुर बिहार से देख रही हूँ। अरे वाह कशिश कनक जी, बड़ी दूर से देख लो जी, ये होती है टेक्नोलॉजी, है ना। अरे वाह, B B B B B B B B B, Preeti Kaushik C कह रहे हैं, बाकी सभी B B B B B B B B B. भाषा का उपयोग करके पढ़ाया। अरे भाई बड़े ग्रेट हो तुम तो, सिचुएशनल अप्रोच होगी भाई, ठीक है ना। The students will be acquainted with the language more easily, lively and interestingly when language is taught using the situational approach. Situation के हिसाब से यदि पढ़ाएंगे, ठीक है, तो ज़्यादा अच्छे से सीखते हैं, खेल खेल में सीख जाते हैं, ठीक है जी। आंसर क्या होगा? बी होने वाला है, सही बात है, ठीक है। शाबाश, बताओ भाई क्या सहायता करती है? शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर जल्दी से। Very good very good very good very good very good. हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, गलत आंसर देने से ज़्यादा अच्छे से सीखते हैं। वेरी गुड भाई, अरे वाह, सभी का आंसर, अरे गजब कर दिया भाई, ऑप्शन नंबर डी ही सही है। Power of thinking and reasoning. Students भाई क्यों पढ़े, मतलब ये जो पजल से क्या काम आते हैं उससे भाई थिंकिंग और रीजनिंग जो है वो डेवलप होती है, सिंपल सी बात है। डी आंसर सही है। चलो जल्दी से बता दो ये कैसे आ गया, चलो जल्दी से बता दो, इंग्लिश में देख लेना, कोई बात नहीं, इसका आंसर दे दो जल्दी से। शाबाश, आंसर इजी क्वेश्चन है, सभी का आंसर सही आना है, ठीक है। जीन पियाजे सही है यहाँ पे, बिल्कुल ठीक बात है, जीन पियाजे ही तो होगा और कौन होगा ये भाई, यहाँ पे ऐसा सा आ गया था ये नीचे, कोई बात नहीं, कर लेना एडजस्ट, ठीक है। इसको बता दो अब जल्दी से, शाबाश, आंसर। ये इतनी सारी एब्रीविएशंस हैं, ये परेशान कर सकती है, परेशान होना नहीं है आपको, बता दो जल्दी से। शाबाश शाबाश शाबाश, अरे वाह, अंजू नायक, रेणु यादव, सुमन सिरोही एंड ज्योति पंचाल, एक बार बोल दीजिए के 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 बोलना है भैया, ये बता दो, ठीक है। एंड वेरी गुड भाई, very good very good very good very good very good, answer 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 answer, C C A, हाँ ना के बोलना है भाई, बोल रहा था। चलो प्रीति कौशिक, अरे वाह, सही आंसर अभी तक आया ही नहीं, ठीक है। सही आंसर क्या है भाई? चलिए जी, कल एग्जाम है, एग्जाम के लिए भाई बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक। हलवा क्वेश्चन है लेकिन आंसर आपका गलत आ रहा है, ठीक है जी। एग्जाम बहुत बढ़िया करना है जी पारुल मलिक जी, ठीक है। डी होगा आंसर, बिल्कुल सही बात है, शॉर्ट टर्म मेमोरी बोलते हैं, एसटीएम, ठीक है।
फोनोलॉजिकल मतलब जो हम चीज़ों को सुनते हैं, जब हम चीज़ों को सुनते हैं थोड़ी देर के लिए जो हमें याद रहती है उसको शॉर्ट टर्म मेमोरी बोलते हैं, ठीक है। बाकी मैं बता रहा हूँ भाई, मेमोरी होती है चार प्रकार की। एक होती है वर्किंग मेमोरी, काम करने से रिलेटेड, एक होती है सेंसरी मेमोरी, हमारी सेंसेस से रिलेटेड, एक होती है हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी और एक होती है लॉन्ग टर्म मेमोरी। याद रख लेना यहाँ पर, ठीक है, इस चीज़ को, ठीक है, चार तरीके के। हाँ आपका ठीक है, हाँ बट गलत हो गया, एस टी एम पता था वही ना, फोनोलॉजिकल देख के आपका थोड़ा सा जो है ना वो मतलब क्या बोलते हैं, लगा होगा कि भाई यहाँ पे फोनोलॉजिकल ये पी तो है ही नहीं, ठीक है, <laughs> यही यही है, ठीक है, एस टी एम यही होता है भाई, ये स्टैंडर्ड टाइम मैनेजमेंट ये नहीं है, ठीक है, ये चीज़ सही थी, ठीक है। हाँ all the best Kirti ji, Kirti ji का भी, मेरा आपका भी एग्जाम है, चलो जी, अरे वाह आपका भी सही है, फिर तो गजब हो गया भाई, ठीक है जी, बढ़िया सा एग्जाम देना है। हलवा क्वेश्चन, चलो हाँ हाँ हलवा क्वेश्चन, ये हलवा नहीं था वैसे, ठीक है, चलो हलवा क्वेश्चन आएगा तब बोलूँगा हलवा क्वेश्चन कौन सा है, ये बता दो जल्दी से क्या होता है ये। आपका परसों है मेघा गुप्ता जी, आप तो मैक्सिमम क्वेश्चन कर ही लो। अरे आशीर्वाद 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 मैं क्या करूं, मैं इतना बड़ा हूं नहीं जो आशीर्वाद दे पाऊं, ठीक है। तो भाई मैं, मैं तो यही कहूँगा कि भाई आप जो है अपना बेस्ट एग्जाम देना, ठीक है, बहुत बढ़िया से, बिल्कुल आपके साथ हैं, ठीक है, आ, बहुत बढ़िया एग्जाम देना, ठीक है, ऑल द बेस्ट। हाँ ये बात सही है, ठीक है, <laughs> बढ़िया एग्जाम देना। चलिए आंसर दीजिए अभी फटाफट से। अरे भाई ज्योति पांचाल, अंजू नायक, कशिश कनक, दिव्या निकिता, शाबाश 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 शाबाश। आंसर क्या है? आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है भैया, ठीक है, ए है, देख लेते हैं, ठीक है। बिग बुक एक्चुअली में होती क्या है? बिग बुक होती है कुछ ऐसी, ठीक है, देखा आपको बिग बुक, छोटे बच्चों की बड़ी पुस्तक जो होती है, है ना, देखा होगा आपने। हाँ ए लग रहा है, ए ही है, ठीक है। It helps the children to engage and actively discuss what they think the story is going to be, ठीक है। अगर बच्चों के सामने कुछ ऐसा आए तो वो सोचेंगे ना, है ना, वो डिस्कस करेंगे। ये होती है बिग बुक, याद रखना, ठीक है। हाँ बिग बुक, बड़ी पुस्तक, बड़ी पुस्तक का मतलब वो वाली बड़ी पुस्तक नहीं है, साइज इसका बड़ा होता है, फोटो वोटो होते हैं, ठीक है। It is based on number of theoretical, theoretical principle का क्या लेना देना, बच्चों की बातें करो, ठीक है। Book is big, it is easy for the young, ऐसा थोड़ी होगा, बिग होगी तो कैरी के लिए होगा, ठीक है। It has number of colourful pictures to attract the learner, attract तो करते हैं, लेकिन असल में बात क्या है, असल मुद्दा हमारा ये है कि सोचे बच्चा, ठीक है। आंसर क्या होगा ये, ठीक है, हाँ सी वाला ऑप्शन कुछ ऐसा ही है, ठीक है, जल्दी से बता दो।
आज जितने बजे तक आप कहेंगे उतने बजे तक क्लास हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे क्वेश्चन है मेरे पास, मुझे लग रहा है कि हमें ना लंबे लंबे मैराथन ले लेने चाहिए दो चार, जितने ज़्यादा क्वेश्चन हो उतना बढ़िया है। हाँ, जिसका एग्जाम है भाई वो ज़रूर सो जाना प्लीज़, ठीक है, ताकि सुबह जल्दी से उठ के फ्रेश माइंड से उठ के आप एग्जाम दे पाएँ, ठीक है। कीर्ति सिंह जी सो जाओ, कल का एग्जाम है तो, ठीक है। चलो जी, D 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 विशेषता नहीं है। हाँ, ये तो विशेषता बिल्कुल भी नहीं है, नीरस थोड़ी बनाती है, इसमें तो मज़ा आता है। देखो हम प्रौद्योगिकी का यूज़ कर रहे हैं, है ना, टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं, तो ये क्या कोई नीरस बना रही है? तो ये तो बढ़िया चीज़ है, ठीक है। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, बिल्कुल ठीक बात है। आगे बता दो जी इसको। शाबाश शाबाश शाबाश, जल्दी से बताओ। नोट नहीं दिखा, नोट देखने हैं तो नोट देखो, मतलब सरकारी नोट अगर देखने हैं तो नोट जरूर देखो। अब इसको बता दो जल्दी से। अरे बता दो, बता दो। अरे कोई दिक्कत नहीं है भाई, पेपर तो चलते रहेंगे, एग्जाम चलते रहेंगे, चिंता ना करो, सीखो लाइफ में, मैं ये कह रहा हूँ जस्ट, ठीक है। चलो जी, C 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 meaningful approach कहेंगे ना, ठीक है। शिक्षण एक व्यवहारिक तरीके से किया जाता है जो व्यवस्थित रूप से काम करता है, ठीक है। कौन सा रूप उपरोक्त विवरण से मेल खाता है कि भाई सही बात है, सार्थक दृष्टिकोण ही होगा, पॉजिटिव एटीट्यूड ही होगा, या मीनिंगफुल अप्रोच ही होगी, ठीक है, सही बात है, ठीक है, आंसर सी होगा। जल्दी से बता दो अब इसको। शाबाश शाबाश शाबाश। ऑप्शन समझा दो किसका, पिछले वाले का, एक बार इसका आंसर दो फिर मैं बताता हूँ। चलो शाबाश शाबाश, इसका आंसर डी कह रहे हैं, चलो जी डी हो जाएगा इसका। श्रव्य दृश्य रिकॉर्डिंग और शिक्षण को प्रतिबिंबित करता करना किसके बारे में, सुधार लाने में, शिक्षण में सुधार लाने में प्रौद्योगिकी शिक्षक की किस प्रकार सहायता करती है, यह जो है अभी जो चल रहा है किस प्रकार सहायता कर रही है, श्रव्य दृश्य रिकॉर्डिंग और शिक्षण को प्रतिबिंबित करके, ठीक है। जैसे कि आप अगर बाद में अगर वीडियो देखेंगे तो उसमें क्या होगा, रिकॉर्डिंग देखेंगे, ठीक है, और वो शिक्षण को प्रतिबिंबित करेगा, वो तो अभी भी कर रहा है, ठीक है। रिफ्लेक्टिंग ऑन टीचिंग, ये बात सही है, ठीक है। पिछले वाले का अगर आप कह रहे थे तो एक बार देख लेते क्या ऑप्शन थे भाई।
पिछले वाले का तो कहाँ बताना था, यही होगा, ठीक है, कुछ था ही नहीं पिछले वाले में तो। संवाद करने में नहीं होगा, सामग्री का उपयोग करने में छात्र रिकॉर्ड बनाना है, बकवास है, ठीक है। जल्दी से बता दो वेस्ट की, आ, मैं क्यों बोल रहा हूँ, जल्दी से बताओ। मैं वेस्ट की पद्धति ये तो बोल ही दूँ मैं। शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर जल्दी से देखते हैं क्या आंसर आता है। शाबाश, very good very good very good very good very good very good, शाबाश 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 शाबाश। अरे वाह अरे वाह, बी भी आ गया, डी भी आ गया, ए भी आ गया, सी भी आ गया, मतलब सारे आ गए, ठीक है। अब थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है, सब आ ही गए हैं तो अब तो क्या रह गया, ठीक है, देख लेते हैं भाई। जो ये है ना भाई, इनका नाम है भाई डॉक्टर माइकल वेस्ट। यहाँ पे ये वेस्ट का मतलब पश्चिम नहीं है, ठीक है, इनका नाम है, ठीक है। और ये क्या है भैया, ये जब क्या कहें अखंड भारत जब था, ठीक है, बिफोर इंडिपेंडेंस, ठीक है, तो ये बांग्लादेश में ढाका में, ठीक है जी, जो हमारा ढाका था जो हमसे छिन चुका है अभी, ठीक है, वहाँ पे थे, ठीक है। और ये बात करते थे इंग्लिश टीचिंग की कि भाई हम इनको इंग्लिश सिखाएं तो कैसे सिखाएं, ठीक है। तो इन्होंने ये कहा, <coughs> वही थोड़ा थोड़ा आप समझ के चलेंगे, मैकाले वाला ही दृष्टिकोण इन्होंने दिया लगभग। इन्होंने ये कहा कि भाई हम एक काम करते हैं, ठीक है, इनकी है ना रीडिंग पर काम करते हैं, इन्होंने लिखने पर जोर नहीं दिया, इस बात को याद रखना। इनसे लिखवा के क्या करना है, हम वहाँ से लेटर भेजा करेंगे इंग्लैंड से, ठीक है, ये पढ़ा करेंगे, हमारे ऑर्डर्स को फॉलो किया करेंगे, इसका काम करना है, ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। तो भाई रीडिंग के लिए इन्होंने जो उसके लिए भी जो मेन जोर दिया, उसके लिए भी जो उन्होंने मुख्यतः जोर दिया, वो दिया किसके ऊपर भैया, वो दिया इन्होंने वोकेबलरी के ऊपर, कि भाई जो यहाँ के ये जो है ना, जो भारतीय हैं, इनको हमारी वोकेबलरी समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो रीडिंग के लिए भी इन्होंने वोकेबलरी पर जोर दिया है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो रीडिंग तो है, सही बात है, लेकिन रीडिंग में भी जो असल जो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पर, जिसका नाम है वोकेबलरी, ठीक है। थोड़ा थोड़ा याद कर लेना इस चीज़ को, बात समझ में आ रही है? अच्छा आपका सही है, चलो जी सही है तो बड़ी अच्छी बात है, ठीक है, मेरा आंसर सही है, चलो जी बड़ी अच्छी बात है, ठीक है। तो भाई वोकेबलरी याद रह जाएगा, कर लेना क्या जा रहा है, है ना। ये समझ लेना राइटिंग पर जोर इन्होंने नहीं दिया था, रीडिंग पर दिया। रीडिंग के लिए भी भाई, ताकि हम जो बात कहें एग्जैक्टली इनके समझ में आए, एग्जैक्टली ये वही चीज़ समझे जो हम कहना चाह रहे हैं, इसलिए इनको वोकेबलरी पर जोर दो, समझ रहे हो।
बट मैंने डिलीट कर दिया। चलो आंसर दे दो अब इसका फटाफट से। चलो जिसने इसका आंसर सही दिया वही नहीं पता नहीं चलेगा क्वेश्चन कहाँ चला गया वो। उससे पहले अगर किसी ने कुछ पूछा होगा तो नहीं भाई अब नहीं मिलेगा वो। चलो कोई बात नहीं, आप दो इसका आंसर दो तब तक। शाबाश शाबाश, जल्दी से आंसर। गुरमीत जी ने दिया था। चलो जी गुरमीत जी ने दिया था तो गुरमीत जी का हम नाम लिखेंगे। अरे ये क्या आ गया, ठीक है गुरमीत जी का नाम लिख देंगे यहाँ पे भाई। बड़ा अच्छा लगता है मुझे इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स का नाम लिखना। वैसे ये बात तो मुझे इंटेलिजेंट आदमी बड़े अच्छे लगते हैं। ठीक है चलिए जी, दिख रहा है नाम गुरमीत जी, वेरी गुड। ऐसे ही बढ़िया बढ़िया आंसर देते रहना, जल्दी से बता दो। शाबाश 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 शाबाश, आंसर क्या होने वाला है? अरे वाह, कीर्ति सिंह, सागर रोहिला, रेणु यादव, प्रीति कौशिक, शाबाश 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 आंसर। अरे कीर्ति जी सो जाओ, कल का पेपर है, अच्छी नींद लो, बढ़िया मस्त वाले, जैसे मैंने कहा था ना क्या कुछ नहीं, अगर कल का पेपर है तो सो जाना, कभी कहो कि सुना रहे मुझे बार बार में, ठीक है बता देना है भी या नहीं, कभी परसों का हो, मैं वैसे ही कहता जा रहा हूँ, ठीक है। और अगर है तो सो जाओ भाई प्लीज़। मैं अच्छा थ्री टू सिक्स है, मतलब आराम तक सो सोओगे, मतलब सुबह आराम से सोओगे, कोई दिक्कत नहीं फिर तो, ठीक है। चलिए जी, नहीं नहीं नहीं, अरे भाई अब ना बोलो, तीन से छः है, बता दिया उन्होंने टाइम, ठीक है चलो ठीक है। मतलब मेरा मुद्दा ये है भाई, मुझे वॉचिंग से इतना मतलब नहीं है, मुझे आपके एग्जाम से ज़्यादा मतलब है। प्लीज़ भावनाओं को भी समझना है ना। मैं ये नहीं चाह रहा कि भाई आप एक परसेंट भी एग्जाम के ऊपर बात आए, है ना। डी लग रहा है, ठीक है, डी लग रहा है तो डी कर देते हैं भाई, डी सही है, डी ही तो है, लगना क्या है इसमें। What is the academic style of language expected in the classroom context? कक्षा के संदर्भ में अपेक्षित भाषा, भाई जो आपको अपेक्षा है उस भाषा की कि शैक्षणिक शैली क्या है, कौन सी शैली है भैया? पारस्परिक रुख अपनाकर कक्षा में चर्चा और बातचीत करना, यही तो होगा, ठीक है जी। शिक्षक से जानकारी के अधिभार को सुनना नहीं भाई, बातचीत कहाँ हुई है, है ना। अपेक्षित भाषा की भाई जो आपसे अपेक्षित है कि आप ये काम करें, ठीक है, तो भाई ये तो भाई शिक्षक की बात सुनना क्यों सुने भाई हम, ठीक है। कक्षा में शिक्षक द्वारा दिए गए इनपुट की समीक्षा करना बातचीत है। उसके बाद कक्षा में पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देना, क्या ये बातचीत है? पारस्परिक रुख अपनाकर कक्षा में चर्चा और ये ये ज़्यादा सही लग रहा है, है ना।
चलिए कोई बात नहीं, चलिए चलो अच्छी बात है। अब इसका आंसर दे दो। शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड आंसर। क्या होने वाला है, क्या लगता है आपको, बता दो। डिमॉन्स्ट्रेटिव ज्योमेट्री, अरे वाह, अरे वाह भाई वाह, आपको तो पता है, गजब इंसान हो भाई। ठीक है, सभी का आंसर भाई बिल्कुल सही आ रहा है। सागर रोहिला जी थोड़ा थोड़ा सही सही लगा लो, ठीक ठीक लगा लो। आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए है, यूक्लिड। ठीक है जी, ये जो यूक्लिड है ना जी, यूक्लिड बाबा है जो, ये कहाँ के रहने वाले भैया, ये ग्रीक हैं। ठीक है जी, आज मैं बात भी कर रहा था कि भाई ग्रीस और इंडिया मिले जुले है ना, मिले जुले का मतलब ये है कि भाई हमारी जो चीज़ें हैं वो मैक्सिमम जो है वो सेम है, अगर भाषा को भी देखें तो। ठीक है, लेकिन अब अंग्रेज जो है वो उनसे प्रभावित है क्योंकि उन्हीं से ही वो सभ्यता उनकी पुरानी है, तो उनको ये लगता है कि जितनी भी सारी चीज़ें जो है ना उन्होंने ही बनाई है, ग्रीक्स ने ही बनाई है, इंडियंस ने नहीं बनाई है, क्योंकि वो चीज़ें जो है दोनों सभ्यता एक ही समय पर थी। ठीक है, तो उनको ये लगता है कि हाँ वहाँ पर है, लेकिन भाई जो उनको लगता है वही अभी लगाना पड़ेगा हमें भी, हम क्या कर सकते हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पर आ जाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो नाम है P Samuel Cunningham and Bertrand Russell, ठीक है, इनसे रिलेटेड मैं थोड़ी थोड़ी दो चार चीज़ें लेके आया हूँ आपके लिए, याद रख लेना। हाँ, थ्योरम भी है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए भाई क्या लिखा हुआ है। ठीक है, ये जो नाम देख रहे हैं आप पियरे सैमुअल, ये है भाई फ्रेंच है। ठीक है, किससे रिलेशन है ये जो है, आप एक बार इसका है ना स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना। ठीक है, मैं हट जाता हूँ, गायब हो जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। ठीक है, अब देख लेना क्या कुछ है। ठीक है, कुछ नहीं है भाई, ये दोनों क्या है, ये कनिंघम और बर्ट्रेंड रसल दोनों ब्रिटिश है। ठीक है, ये क्या कहते हैं भाई, Pierre Samuel commutative algebra and its application to algebraic geometry. तो भाई पियरे सैमुअल को अलजेब्रा से रिलेट करना है आपको। ठीक है, कनिंघम स्पेशल रिलेटिविटी। ठीक है, जैसे ये प्रश्न आया है ना वैसे इन पे भी प्रश्न आ सकता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। ठीक है, और बर्ट्रेंड रसल क्या है, पैराडॉक्स इन मैथमेटिक्स की बात करते हैं कि भाई मैथमेटिक्स में पैराडॉक्स का मतलब है कि भाई अपोजिट चीज़ें, जैसे कि वो था ना कि भाई आ, सी वाला ऑप्शन उसके ऊपर हंस रहे थे कि भाई पुस्तक जो हो वो बड़ी है तो उठाने के लिए इजी होती है, वो पैराडॉक्स होता है, मतलब अपोजिट बात कहना। ठीक है, तो इन्होंने इसकी बात की है, तो इससे रिलेटेड अगर कुछ आए तो आपको याद रहे। ठीक है, बहुत लाइट लिखा है सर, बहुत लाइट हो गया, कोई बात नहीं, मैं आपको भेज दूंगा जब आपके पास वो आएगी ना, पीडीएफ आएगी, ठीक है, तो आपको ये मिल जाएगा, साफ मिल जाएगा। ठीक है, फिलहाल आप इसको समझ लो कि इसलिए लिख के लाया हूं ताकि आपको रिलेट रहे। चलिए कोई बात नहीं, दिख जाएगा, कल दिख जाएगा आपको, पीडीएफ मिलेगी उसमें दिख जाएगा। इसको बता दो फटाफट से, शाबाश, आंसर जल्दी से।
जल्दी से आंसर। वेरी गुड। चलो ऐसा कुछ कहना चाह रहे हैं आप? ओ my God, we have ढाई घंटा। ओ माय गॉड, मतलब ढाई घंटे से हम क्लास ले रहे हैं। हम तो भाई बड़े मतलब वो कर रहे हैं भाई, क्या बोलते हैं, परिश्रमी हो रखे हैं हम तो, ठीक है। Yes, D D B B C C, oh my God, ठीक है। क्या है भाई, आ, क्योंकि क्या होगा आंसर भाई? अरे डी भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, आंसर तो भाई बी है यहाँ पे, ठीक है। क्यों है एक बार देख लेते हैं भाई। The use of educational technology, देखो एजुकेशनल टेक्नोलॉजी है ना, इसलिए लाया था कि आपको समझ में आए चीज़ें, ठीक है। Is advantageous over many other methods, भाई और मेथड से काफ़ी एडवांटेजियस है। क्यों है? It provides a wider range of sensory involvement. जैसे कि अभी अगर हम कहें तो आप मुझे देख भी सुन सकते हैं और सुन भी सकते हैं, सेंसरी इन्वॉल्वमेंट की वाइडर रेंज है, जबकि आप बुक में ऐसा नहीं कर सकते, समझ रहे हो। बुक में आप केवल उसको देख सकते हैं, सुन नहीं सकते, है ना। दैट्स वाई क्या है कि भाई वाइडर रेंज करते हैं सेंसरी इन्वॉल्वमेंट की, ठीक है। अलाउज टाइम फॉर थिंकिंग, आप इसी से रिलेट कर लिया करो जब भी एजुकेशनल टेक्नोलॉजी की बात आए ना, आपको समझ में आ जाएगी। प्रॉपर गाइडेंस तो वैसे ही मिल सकती है, स्कोप फॉर अंडरस्टैंडिंग वैसे भी हो सकता है, बुक में भी हो सकता है, ये भी बुक में हो सकता है, ये भी बुक में हो सकता है, परंतु ये जो है ये किस में होगा भाई, टेक्नोलॉजी के द्वारा ज़्यादा होने की चांसेस हैं, ठीक है। मेरी दुआएं लग, मतलब मुझे दुआएं लगेंगी बच्चों को, <laughs> बच्चों की, ऐसा क्यों कह रहे हो भाई, मैं ठीक ठाक हूँ, ऐसा ना कहो, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है भाई। देखो ये जो है ना, मैं कहूँगा ये एक कोलेबरेटिव काम है, इस चीज़ को समझो, है ना कमलजीत कौर जी, प्लीज़ समझना इस चीज़ को। जो मेरी जो सोच है, मतलब मेरा काम मैं कर रहा हूँ, आप अपना <laughs> काम कर रहे हैं, बस, है ना। मुझे जो पता है मैं कोशिश करता हूँ आपको बता दूँ, ठीक है। आपको इसकी फ़िलहाल आवश्यकता है तो आप सुन रहे हैं, दैट्स इट, है ना। इसमें दुआ की बात ही नहीं है कुछ भी। आगे चलते हैं फटाफट से, जल्दी से बता दो। शाबाश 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 शाबाश, very good very good very good very good. Answer क्या है फटाफट से? अरे कोई दिक्कत नहीं है, क्या हो गया सर, सोना है जी। देख लो आप बैठे हुए होंगे, है ना, पक्की बात है, कुछ तो लेटे हुए भी होंगे, ऐसे करके देख रहे होंगे, ठीक है, लेकिन मैं तो खड़ा हूं तब से।
एक्चुअली पहले ऑफलाइन में पढ़ाते थे, ऑफलाइन में ना दस दस घंटे पढ़ाते थे, खड़े होके खड़े होके, मतलब पढ़ाते रहते थे, पढ़ाते रहते, है ना, तो आदत हो गई है, है ना। तो आंसर क्या है भाई इसका? A A A A C C C C A A A A A A A A A answer सही है भाई, ठीक है। इस चीज़ को समझ लो। Which of these technology aided learning methods could be a good substitute for a field trip. आप एक फील्ड ट्रिप के बजाय सब्स्टिट्यूट देना है आपको, है ना। सब्स्टिट्यूट का मतलब उसकी जगह पे क्या, ठीक है, कौन सा हो सकता है? इंटरेक्टिव लर्निंग प्रोग्राम होगा या वेब सेमिनार होगा। आप इस बात को खुद से सोचिए। इंटरेक्टिव जो है वो ज़्यादा बेटर है, जहां पर इंटरेक्शन हो वो ज़्यादा बेटर है in comparison to web seminar. Web seminar तो भाई जूम पे भी हो जाता है, है ना। सेमिनार मतलब सेमिनार का मतलब है कि भाई एक आदमी बोल रहा है, बाकी सारे सुन रहे हैं। लेकिन इंटरेक्टिव का मतलब क्या है कि जब हम टू वे कम्युनिकेशन करते हैं तो ये ज़्यादा बेटर है, है ना। क्षेत्र भ्रमण के लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है कौन सा? इंटरेक्टिव लर्निंग प्रोग्राम, कि भाई आप घूमने जाए, वहाँ पर दिखाएं कि भाई यहाँ पे ये है, यहाँ पे ये है, बच्चे भी पूछ सकते हैं कि भाई ये क्या है, ये क्या नहीं है, ठीक है। तो वो क्या होगा, ऐसा कुछ होगा। वेब संगोष्ठी नहीं, वहाँ पे वन वे हो जाएगा, ठीक है। आप समझ पा रहे हैं? ठीक है, चलो जल्दी से बता दो। चलो एक काम करते हैं भाई, इलेवन ट्वेंटी नाइन हो गए, ठीक है, थर्टी पे ख़त्म कर देते हैं ना। आप भी थक गए होगे, मैं नहीं थका हूँ, पहले मैं बता रहा हूँ, कभी सोचो कि आगे मैं ये कहूँगा कि मैं भी थक गया हूँ, ठीक है। आ चलिए जी, कोई बात नहीं, जो क्वेश्चन रह गए कल पढ़ा दें, कोई बात नहीं। नहीं, मेरा ऐसा कोई मन नहीं है, मेरे मन की तो पूछो मत, मेरे मन में बहुत कुछ होता है, ठीक है। लेकिन ये है कि चाह रहा हूँ कि मैक्सिमम कुछ हो जाए, ठीक है। तो भाई क्लास जो है हम कर लेते हैं, चलो इसके बाद दो क्वेश्चन और करेंगे, ठीक है। जल्दी से इसका आंसर दे दो। सी भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, फटाफट से बताओ भाई। B B B B B B C C C C, क्या कह रहे हैं बच्चों को क्या आवश्यकता है? श्वास, संचार कौशल, शब्दकोश, व्यवहारिकता, जटिल शक्तिशाली प्रणाली, बिल्कुल सही बात है, जिन्होंने भी दिया आंसर सही सही होगा भाई। देखो जब भाषा सीखते हैं तो क्या क्या होता है भाई, फोनोलॉजी होती है, मतलब ध्वनि की बात होती है, है ना। लेक्सिकॉन मतलब जो शब्दकोश जो होते हैं भाई, है ना। उसके बाद में ग्रामर भी होती है, और क्या होती है, प्रैग्मेटिक। ये तो आ, इसमें नहीं करवाया मैंने। अगर आपने जो मैंने कहा ना कि भाई आपने जो वीडियोस अगर देखी हैं सी टेट वाली, ठीक है, अगर नहीं देखी है तो उसमें आप देख लेना क्या लैंग्वेज डेवलपमेंट वाली, ठीक है, लैंग्वेज डेवलपमेंट की जो वीडियो है उसमें मैंने ये चीज़ें बता रखी हैं कि भाई कौन से कौन से होते हैं, ठीक है। तो ये इन्हीं चीज़ों की आवश्यकता होती है भाई, सीधी सी बात है, है ना। तो ऐसा कुछ है। सेकंड लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद लास्ट, ठीक है। आ, बताइए, शाबाश शाबाश शाबाश।
बताओ बताओ बताओ। मैं घर जाता ही नहीं हूं, आज की बात छोड़ दो, मैं घर जाता ही नहीं हूं, ठीक है ना। एक बार आ गए तो आ गए। आंसर क्या आ रहा है? C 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 C. Kamaljeet Kaur B कह रहे हैं, ठीक है जी। Very good very good very good very good very good very good. C C C C C C. Megha Gupta D कह रहे हैं, कशिश कनक डी कह रहे हैं। एंड अरे मेघा गुप्ता जी तो भाई, मेघा गुप्ता जी तो भाई पूरी कॉन्फिडेंट हैं और बिल्कुल सही कॉन्फिडेंस है इस, इनका भैया। आंसर जो है वो क्या है? डी है, सिमुलेटेड लर्निंग, ठीक है। अब ये सिमुलेटेड लर्निंग होती क्या है वो मैं बता रहा हूं आपको। पहले देख लेते हैं, demonstrating close to real life situation, जैसा रियल लाइफ में होता ना उसके जैसा ही, सेम उसके जैसा ही, बिल्कुल उसके close. Is possible through which of the following, किसके थ्रू पॉसिबल है? वो पॉसिबल है सिमुलेटेड लर्निंग के द्वारा। अब ये सिमुलेटेड लर्निंग क्या होती है? सिमुलेटेड लर्निंग होती है ये, आजा भाई, अरे आ जाओ, क्या हुआ, गड़बड़ होगी, आ जाओ, आ गया। ये देखो, ये सिमुलेटेड लर्निंग है। हाँ, एरोप्लेन उड़ाना सिमुलेटर पे सिखाया जाता है, बिल्कुल। एरोप्लेन को अगर आप सोच के देखो कि सिखा रहे हैं, जैसे कार चलाना सीखे वैसे एरोप्लेन चलाना सीखे, ऐसे सिखा सकते हैं? नहीं, वो आंखों पे वो लगा के भाई देखते हैं कि हाँ ये चला सकता है, नहीं चला सकता है। ये सिमुलेटेड है, ये असल में आदमी नहीं है। ये जो यहाँ पे लेटा हुआ है ये प्लास्टिक का बना हुआ है, लेकिन यहाँ पर सिखा रहे हैं कि ऐसे ऐसे अगर हो तो आपको करना है, ठीक है जी। आंसर क्या है यहाँ पे? सिमुलेटेड, मतलब उसके बिल्कुल क्लोज टू रियल लाइफ, है ना, वास्तविक जीवन की स्थितियों के समीप, उसके जैसा ही, ठीक है। हाँ, घर जाना छोड़ दिया भाई मैंने, घर बार सब छोड़ के मुझे ये है कि भाई जो काम करना है उसके लिए सब कुछ फोकस्ड रह के काम करना है, है ना। मेरा दिमाग भी ऐसे मैं एक ही जगह पे सोच पाता हूँ, मैं दूसरी जगह सोच ही नहीं पाता हूँ, दिक्कत ही यहाँ पे है मेरे साथ, ठीक है। तो भाई काम करना है तो करना है, ठीक है। डॉक्टर्स करते हैं, सभी करते हैं भाई, ठीक है, समझिए सभी करते हैं। जैसे कि मैं कहूँगा जो माइक्रो टीचिंग है वो भी एक तरीके की सिमुलेटेड ही है, मतलब वहाँ पे असल स्टूडेंट्स नहीं है, वो स्टूडेंट के जैसा ट्रीट कर रहे हैं, लेकिन आपको तैयार किया जा रहा है कि जो रियल स्टूडेंट्स आएंगे उनके साथ आपको कैसे ट्रीट करना है, वो वाला सभी तो करते हैं सिमुलेटेड, ठीक है, समझ रहे हो। चलिए बता दो, लास्ट क्वेश्चन है भाई आज का, इसके बाद में हम करेंगे क्लास खत्म, ठीक है। बाकी वॉचिंग के लिए भाई थैंक यू सो मच, आपने 20 से कम होने नहीं दी, ये बात तो माननी पड़ेगी, ठीक है। शाबाश शाबाश, आंसर क्या होगा?
क्या कहा जाता है बता दो जल्दी से, फटाफट से आंसर, फिर उसके बाद करते हैं क्लास को एंड। क्या होगा? सिमुलेटेड समझ में आ गया ना? सिमुलेटेड समझ में आया तो एक बार भाई वो जरूर दिखा देना, क्या वो लाल पीले जो होते हैं, ठीक है, जिसको ना पता हो वो दिखा देना, जिसको पहले पता था वो मत दिखाना, कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए इसको क्या कहेंगे भाई? A A A B C and भाई क्या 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 आ गया, अरे वाह, ए शाबाश शाबाश शाबाश, एंड शारदा सोलंकी डी कह रहे। अच्छा जिसको पता था वो भी दिखा देना, कभी को कि मैंने बता दिया तो इसका मतलब मुझे पता ही नहीं था, ठीक है। अरे वाह कीर्ति सिंह जी आप तो बिल्कुल सही कह रहे हो, ठीक है। Thank you for nice class, thank you for attending the class from my side, ठीक है जी। आंसर जो होगा बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर सी होगा भैया, बायो और फिजिकल, है ना जी, बायो और फिजिकल। क्या है यहाँ पे, क्या दिया गया है भाई? The various aspects such as language technology, economic system, education and various aspects of human civilization etcetera are collectively called as. अब देखो यहाँ पे बायो का मतलब इंसान भी आ गए और फिजिकल का मतलब जो इन्वायरमेंट है, जो फिजिकल चीज़ें हैं वो भी आ गई हैं, ठीक है। तो आप देखिए क्या ये बात सही नहीं जा रही है, बायो फिजिकल, है ना जी। हाँ चलिए जी भाई, थैंक यू सो मच, आपने सही आंसर दिया था पहले ही, तो भाई वेरी गुड। आपका नाम लिख देता हूँ मैं, कशिश। कशिश नाम वैसे भी अच्छा लगता है, मैंने बताया ना कि मेरा एक स्टूडेंट होता था कशिश नाम से, जब मैं कॉलेज में पढ़ाता था कुरुक्षेत्रा में, तो वहाँ पे था कशिश, कशिश गुप्ता नाम था उनका, ठीक है। तो दैट्स वाई, ठीक है जी। तो भाई आज की क्लास को हम यहीं पे एंड कर लेते। देखो क्वेश्चन मेरे पास और भी सारे थे, बहुत सारे क्वेश्चन लेके आते कि भाई करेंगे, ठीक है। क्या एजुकेशन भी फिजिकल में आएगी? कहाँ पे लिखा है भाई? देखो एजुकेशन जो हम देखें, मैं यहाँ पे एक बात करूंगा, बायोफिजिकल का मतलब ही ये है जहां पर इंसान का या किसी जीव का और जो बाहर की चीज़ें हों जहां पर उनका इंटरेक्शन होता है, तभी तो बायोफिजिकल लिखा है। तो एजुकेशन एग्जैक्टली क्या है? हम सीखते हैं बाहर की चीज़ों से, जैसे आप अभी अपने फ़ोन से सीख रहे हैं, तो ये भी क्या है, बायोफिजिकल। दैट्स वाई यहाँ पर ये चीज़ लिखी गई है एंड दैट्स वाई यही आंसर दिया गया है, ठीक है, इस अदरवाइज देते भी नहीं, ठीक है। तो भाई आज की क्लास को करते हैं यहीं पर एंड, ठीक है। मिलते हैं कल। अब भाई मेरी जो क्लास है वो नौ बजे ही हुआ करेगी, ठीक है। तो भाई मिलते हैं कल सही नौ बजे, ढेर सारे क्वेश्चन मैं फिर से लाने वाला हूँ। तब तक के लिए thank you so much, have a nice day and bye bye.